अध्याय पांच देख रहे हैं, खनिज और ऊर्जा संसाधन। खनिज और ऊर्जा संसाधन, मिनरल्स और एनर्जी रिसोर्सेस। एक कहानी से शुरुआत है यहां पर कि हैबन अपने पिताजी के साथ आते हैं गुवाहाटी और वहां पर एक चलती हुई रसोई देखते हैं, यानी जो दुकान होती है जिसके नीचे टायर लगे हुए हैं, और उसको देख के बड़े आश्चर्य में हैबन साहब आ जाते हैं और अपने पिताजी से कहते हैं कि ऐसा तो हमने अपने इलाके में नहीं देखा। तो उन्होंने देखा बेटा ये घर नहीं है जो घर की तरह उन्हें दिखाई दे रहा था, चलती हुई रसोई। उन्होंने कहा कि ये ईंटों और पत्थरों से नहीं बनी हुई है, ये लोहा, एल्यूमिनियम इस तरह प्रकार की अलग अलग धातुओं से बनी है। धातु मतलब मेटल होता है, और इसके नीचे इंजन है, मतलब ये गाड़ी है, और ये इधर उधर जा सकते हैं, इधर से उधर लेके जा सकते हैं। यहां से बात शुरू होती है लोहा और एल्यूमिनियम की। तो जब हम लोहा जैसे आयरन, एल्यूमिनियम की जब बात करते हैं तब हम बात करते हैं खनिज की। और जब हम ऊर्जा की बात करेंगे तो सब चीजें, जैसे मैं बोल रहा हूं तो मैं ऊर्जा लगा रहा हूं, मेरे, मैं एनर्जी का यूज कर रहा हूं। कुछ चीजें इसमें हम जरूर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले यह है कि अगर आप अपने घर के आसपास देखें, थोड़ा सा आगे जाएं, थोड़ा सा अनड्यूलेटेड जगह देखें, तो आप देखेंगे कि ये जो पृथ्वी की जो ऊपरी परत है, यहां जो परत है पृथ्वी की ऊपरी परत, क्रस्ट जिसे हम कहते हैं, इसमें चट्टानें होती हैं, पत्थर होते हैं, मिट्टी होती है। तो जो ये ऊपरी परत है जिसे हम क्रस्ट कह रहे हैं, ये अलग-अलग खनिजों के योग से मिलकर बनी है। यहां इसका मतलब यह है कि आप यहां पर चट्टानें देखेंगे और इन चट्टानों में अलग-अलग कंटेंट होंगे, या ये कहें अलग-अलग सदस्य होंगे। अब हम खनिज की बात तब करते हैं कि हमें अभी एक वर्गीकरण करना है कि ये खनिज क्या होते हैं। खनिज मतलब होता है मिनरल, जिससे हम ये धातु, जिससे हम मेटल्स, नॉन मेटल्स ये सब निकालेंगे। तो जब हम इन खनिजों का, जैसे अगर हमको यहां से मान लीजिए एक हमें चट्टान मिली, पत्थर मिला, हमने इसको लिया और फिर हमने इसका शोधन किया, इसका प्योरिफिकेशन किया, इसका रिफाइनमेंट किया, तो इससे हम लौह यानी कि लोहा निकाल सकते हैं। हो सकता है इसमें लोहा हो, हो सकता है इसमें एल्यूमिनियम हो, हो सकता है इसमें प्लैटिनम हो, यानी कोई भी धातु आप निकाल सकते हैं। और अगर आपके पास सुई है आपके घर में, और अगर आप जहाज में यात्रा करते हैं, देखिए सुई कितनी पतली होती है, जहाज कितना बड़ा होता है। इन सब में इन खनिजों का, मिनरल्स का, जिससे हम ये अलग-अलग जो मेटल्स नॉन मेटल्स निकालेंगे, तो खनिज एक कॉम्बिनेशन हो गया। जैसे मैंने कहा कि इसके अंदर बहुत सारी चीज हो सकती है, हो सकता है चार चीजें मिक्स हो और ये चार अलग-अलग चीजें निकालें हम, तो हम कहेंगे कि ये अलग मेटल है, ये नॉन मेटल है, ये ये है, ये ये है।
तो छोटी से बड़ी चीज जो भी आप बनाते हैं, जैसे हमने यहां पर अभी एक हैबन की बात सुनी और उनके पिताजी ने बताया कि ये एल्यूमिनियम लोहा से बना हुआ है। तो अलग अलग चीजें जितनी भी हम आसपास देखते हैं वो खनिजों से बनी होती हैं, मोस्टली इसमें खनिज यूज होता है। मैं कह रहा हूं हर चीज, क्योंकि अगर हम खाते हैं, खाना खाते हैं, उसमें भी खनिज होता है। कभी आपने पालक खाई होगी तो आपको थोड़ा सा एक आयरन का टेस्ट आया होगा, यानी लोहे का टेस्ट आया होगा। तो हमारे शरीर में भी बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो बगैर, जैसे आप सॉल्ट खाते हैं, नमक खाते हैं, NaCl सोडियम क्लोराइड, नमक खाते हैं, क्या है ये? सोडियम क्लोराइड, सोडियम, ये यही तो है, यही आप इस धातु की बात हम करेंगे, इन खनिजों की बात करेंगे। हिंदुस्तान में कहां कहां है, क्या क्या निकाल, कैसे कैसे निकलता है, क्या क्या इससे बनता है। तो इसके बाद अलावा कुछ एक छोटा सा एग्जांपल आपको देता हूं। यहां पर देखिए एक टूथपेस्ट आपको दिख रहा है, एक टूथपेस्ट आपको दिख रहा है, और इसको मैं क्लियर करूं, छोटा सा एग्जांपल लेके मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि कैसे एक छोटा सा एक कॉम्बिनेशन, यानी अगर आप कहें दंत मंजन, तो ये दंत मंजन आप हर हर आदमी सुबह यूज करता है, हम दांत साफ करते हैं। इसमें सिलिका, सिलिका होता है, चूना पत्थर होता है जिसे हम लाइमस्टोन कहते हैं, एल्यूमिनियम ऑक्साइड और अलग अलग फॉस्फेट, ये आपकी दांतों को क्लीन करते हैं, स्वच्छता प्रदान करते हैं, क्लीन करते हैं। इसके अलावा फ्लोराइड, जो फ्लोराइड यानी कि फ्लोरीन से बना होता है और ये आपके दांतों को गलने से रोकता है। ऐसी है फ्लूओराइट, फ्लूओराइट मैं ऐसे बताता हूं आपको, फ्लूओराइट ये कहां से आता है? जैसे मैंने आपको कहा कि ये फ्लोरीन, फ्लोराइड, ये फ्लोराइड से प्राप्त होता है। ऐसे ही आपका जो दंत मंजन है, दांत आप साफ रखना चाहते हैं, क्लीन रखना चाहते हैं और व्हाइट रखना चाहते हैं, इसके लिए टाइटेनियम ऑक्साइड इसमें मिलाया जाता है। जो रूटाइल और इल्मेनाइट, रूटाइल और इल्मेनाइट और एनाटेज, ये भी एक खनिज है, इनके इन खनिजों से इसमें डाला जाता है। चमक, जैसे मैंने कहा कि चमक के लिए आप अबरक यूज करते हैं, माइका। उसके अलावा जो टूथब्रश है या ये जो पेस्ट है इसका, टूथब्रश और पेस्ट, ये भी पेट्रोलियम प्रोडक्ट से, प्लास्टिक से बनते हैं। यानी कि एक छोटी सी चीज जो आप सुबह यूज करते हैं, आप देखिए उसमें कितने सारे खनिज का उपयोग हो रहा है। इसका मतलब खनिज हर जगह है। तो खनिज, अगर मैं इसकी डेफिनेशन देना चाहूं तो खनिज है क्या? खनिज एक प्राकृतिक रूप से विद्यमान समरूप तत्व है जिसकी एक निश्चित आंतरिक संरचना है। आपने एक ये पत्थर पाया, आपने एक ये पत्थर पाया, इसमें मान लीजिए एल्यूमिनियम है, इसमें मान लीजिए माइका है, इसमें मान लीजिए ग्राफाइट है, एग्जाम्पल ले रहा हूं। इसमें मान लीजिए एल्यूमिनियम है, इसमें माइका है, इसमें ग्राफाइट है। एल्यूमिनियम है तीस परसेंट, माइका है तीस परसेंट और ये है आपका चालीस परसेंट। इस वाले में एल्यूमिनियम है बीस परसेंट, माइका है अस्सी परसेंट या साठ, सत्तर, नव, इसको कर देते हैं साठ, साठ परसेंट और ग्रेफाइट है बीस परसेंट। ये दोनों ही चीज अलग है, यानी ये अलग खनिज है, ये अलग खनिज है, क्योंकि इसका कॉम्पोजिशन परसेंटेज वाइज जो चीजें हैं वो अलग अलग है, तो ये दोनों दोनों अलग खनिज हो गए। आप समझ गए कि ये प्राकृतिक रूप में आपको मिलता है, यानी कि ये आपके अर्थ क्रस्ट में, आपकी भूपर्पटी पे आपको मिलता है। साथ में इसकी एक निश्चित आंतरिक संरचना है, तो कितना परसेंट क्या चीज है ये अगर आप देखेंगे तो अलग-अलग खनिज आपको मिलेंगे। बहुत कठोर से लेकर बहुत नरम तक खनिज होते हैं। हीरा, हीरा जो आप देखते हैं कि एक ग्लास वगैरह काटने के काम में आता है, चमक होती है और बहुत सारे इसमें इसको कठोरतम माना जाता है। हीरा, डायमंड, ये ग्रेफाइट से बनता है। डायमंड ग्रेफाइट का एक रूप है, एक जैसे कार्बन है वैसी ये कार्बन का ग्रेफाइट है, कार्बन का हीरा है, तो कार्बन का एक रूप है हीरा। तो कार्बन इसका एक, ये कह लीजिए कि जो बेसिक हो गया, इसके साथ अलग-अलग फॉर्मेशन में हीरा हो गया, ग्रेफाइट हो गया, ऐसा बनता है। नरम चूना, चूना लाइमस्टोन जिससे आप अपने रंगाई करते हैं, तो हर तरीके की अवेलेबिलिटी है, हीरा भी है, चूना भी है, हर तरीके की अवेलेबिलिटी है। जो अलग-अलग चट्टाने हैं उसमें अलग-अलग अनुपातों में खनिज मिलता है। इसका मतलब कि अगर मान लीजिए आपके घर के पास जो चट्टान है और मेरे घर के पास जो चट्टान है उसमें अलग-अलग तरीके की चीज मिल सकती है। दो हज़ार से ज्यादा, दो हज़ार प्लस खनिजों की पहचान कर ली गई है। हम जानते हैं कि ये कौन से मिनरल्स है, लेकिन कुछ चट्टानों में कुछ खनिज ज्यादा मिलते हैं। यहां ये मिनरल ज्यादा मिल सकता है, मान लीजिए एल्यूमिनियम है, ये यहां ज्यादा मिल सकता है, यहां पर हो सकता है प्लैटिनम ज्यादा मिल सकता है, सोना ज्यादा मिल सकता है। तो खनिजों का वर्गीकरण जब हम, क्योंकि जब इतने सारे खनिज हैं तो हम इसको डिवाइड भी करेंगे, इनका वर्गीकरण भी करेंगे। तो जब हम इनका वर्गीकरण करते हैं तो उसमें जो हमारा बेसिक होता है, हम किस हिसाब से इसका वर्गीकरण करेंगे कि इसका रंग क्या है खनिज का, कितनी कठोरता है, कितना स्ट्रांग है ये, इसमें कितना लस्टर है यानी चमक कितनी है, इसके अंदर के कंटेंट की डेंसिटी क्या है, और इसमें जो क्रिस्टल पाए जाते हैं, थोड़ा केमिकल बात कर रहा हूं मैं, एक सारा फिजिक्स और केमिस्ट्री में आता है, तो क्रिस्टल क्या पाए जाते हैं उससे हम इसका वर्गीकरण करते हैं। तो इसीलिए हम खनिजों को थोड़ा डिवाइड करेंगे। अब इसका वर्गीकरण मैं आपको बता देता हूं। खनिज की बात कर रहा हूं मैं, मिनरल की बात कर रहा हूं। खनिजों का वर्गीकरण हम जब करते हैं तो खनिज को हम धात्विक और अधात्विक में डिवाइड करते हैं, और साथ में ऐसे खनिज जो हमें ऊर्जा देते हैं, एनर्जी देते हैं। धात्विक ये धातु शब्द से आया है, अधात्विक ये इसका उल्टा समझ लीजिए या फिर थोड़ा सा काउंटर पार्ट समझ लीजिए, अधात्विक। धातु ऐसा पता चलता है कि अगर कोई एक ऐसा खनिज है या फिर कोई आपने एक ऐसा मेटल या नॉन मेटल या एलिमेंट निकाला, एलिमेंट कह सकते हैं उसको, एलिमेंट निकाला और वो मेलिएबल है, यानी कि अगर उसको पीट पीट के आप शीट बना सकते हैं, पतली पतली शीट्स बना सकते हैं, उनसे वायर बना सकते हैं, तो उनमें लस्टर हो, चमक हो, तो ये सारी जो प्रॉपर्टीज होती है वो होती है धात्विक की, यानी मेटल्स की। ये इसका उल्टा मान लीजिए, जिसमें कम लस्टर होता है, जो कम चमकता है, या ये कहें जिसको हम पीटेंगे तो टूट जाएगा, ब्रिटल हो जाएगा, और जिसके हम वायर नहीं बना सकते वो अधातु हो गया। तो धात्विक में लौह धातु जिसमें लोहा हो, धात्विक में ऐसे धातु होते हैं जिसमें लोहा हो, यानी कि F E, F E iron, iron हो, एफ ई हो, जैसे लौह अयस्क, आयरन और, मैंगनीज, निकल और कोबाल्ट। तो जिनमें लोहे का अंश होगा उसे हम लौह धातु कहेंगे। जिनमें लोहे का अंश नहीं होगा, अलौह, लौह के आगे अ लगा हुआ है, जिनमें लोहे का अंश नहीं होगा उन्हें हम अलौह धातु, अलौह धातु कहेंगे। देखिए ये भी लौह धातु है, आयरन और मैंगनीज, निकल और कोबाल्ट, ये आपके लौह धातु है। लेकिन अलौह में ये भी धातु है, तांबा, सीसा, जस्ता, बॉक्साइट। अभी मैं आपको बताऊंगा ये क्या-क्या होते हैं, कॉपर, माइका, ये सब होते हैं। बॉक्साइट ऐसी चीज है जिससे हम, या बॉक्साइट एक ऐसा ओर है या कॉम्बिनेशन है, मिला जुला है, जिससे हम एल्यूमिनियम निकालते हैं। इसके अलावा धातुओं में बड़े बड़े एक ऐसे खनिज होते हैं जो बड़े महंगे होते हैं, बहुमूल्य होते हैं, इनकी कीमत बहुत ज्यादा होती है। सोना, चांदी, प्लेटिनम, जितने भी हम आभूषण देखते हैं वो सोने के बने होंगे, चांदी के बने होंगे या प्लेटिनम के होंगे, क्योंकि ये बहुमूल्य होते हैं। इसको पहनना अच्छा लगता है लोगों को, इसमें चमक होती है और इनका ट्रेड वैल्यू भी बहुत ज्यादा है। अब हम दूसरे पार्ट पे आते हैं, धात्विक हो गया, अब हम अधात्विक पे आते हैं। अभ्रक, माइका, नमक जो हम खाते हैं, पोटैश, सल्फर, चूनाश्म यानी चूना पत्थर, लाइमस्टोन, संगमरमर, बलुआ पत्थर, ये सारे अधात्विक में आते हैं। ऊर्जा खनिज की बात करूं तो जस जिससे एनर्जी निकलेगी, कोयला, कोल, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, नेचुरल गैस, ये सारे ऊर्जा खनिज में आते हैं। यानी कि धात्विक खनिज, अधात्विक खनिज, ऊर्जा खनिज, इन तीनों भाग में बांटा। धात्विक जिनमें मेलेबिलिटी होती है, लस्टर होता है, और जो डक्टाइल होते हैं, मतलब जिनको पीट पीट के पतला किया जा सकता है, वायर बनाया जा सकता है, चमकते हैं, वो ये सारे हो गए। इसमें लौह और अलौह दो भाग में बांट दिया, और तीन भाग में, लौह, अलौह और बहुत जो महंगे होते हैं, या ये कहें कि बड़े जिनमें जिनको उस काम के लिए यूज किया जाता है या जिसकी ट्रेड वैल्यू है, चमकते हैं, ये बहुत सुंदर होते हैं। अधात्विक, अधात्विक क्या हो गए, जिनमें ये प्रॉपर्टीज ना हो जो धातु वाली होगी, और ऊर्जा खनिज। अब हम आते हैं खनिजों की उपलब्धता, खनिजों की उपलब्धता। तो सामान्य खनिज अयस्कों में पाए जाते हैं। इसका मतलब जब मैं आयरन के साथ आयरन ओर जोड़ दूं तो यह है अयस्क। अयस्क मतलब कॉम्बिनेशन। मुझे आयरन ओर से आयरन निकालना होगा, मुझे ओर से मिले जुले चीजों से अपना एलिमेंट निकालना होगा, मुझे एक धातु निकालना होगा। तो किसी भी खनिज में अन्य अवयवों या तत्वों के मिश्रण या संचयन अयस्क कहलाता है। यानी अगर मैं Fe कहूं और Fe के साथ मैं Fe2O3 कह दूं, Fe तो आयरन हो गया, इसके साथ मैं अगर एक कॉम्बिनेशन बना दूं या कोई भी इस तरीके से एक कॉम्बिनेशन में बना दूं, जैसे Fe के साथ सल्फर मिल गया, आयरन के साथ सल्फर मिल गया, तो ये क्या हो जाएगा, ये एक अयस्क हो जाएगा। जब इससे हम Fe निकाल लेंगे तो कैसे कैसे निकाल सकते हैं, क्योंकि ये कॉम्बिनेशन है, ये एक अवयव है, तत्व है, मिश्रण है। खनिज प्रायः निम्न शैल समूहों से प्राप्त होते हैं। जो शैल मतलब क्या होता है, पत्थर। तो निम्न शैल समूह मतलब पत्थरों से मिलते हैं। निम्न मतलब थोड़ा सा आप अगर क्रस्ट की बात करें यानी हमारे भूपर्पटी की बात करें, उसके थोड़ा नीचे मिलते हैं, यानी कि आपको एकदम सड़क पे नहीं मिल जाएंगे या फिर आपको कहीं आप चल रहे हो तो वहां नहीं मिल जाएंगे। आपको आमतौर पे खनिज जमीन के थोड़ा नीचे निम्न शैल समूहों में मिलते हैं, जो नीचे के पत्थर होते हैं वहां पे। आग्नेय इग्नियस कायांतरित कायांतरित चट्टानों में, में खनिज दरारों, जोड़ों, भ्रंशों, विदरों में मिलते हैं। अब मैं जैसे कहता हूं कि ये एक पत्थर है और ये पत्थर है, ये पत्थर है, इसके बीच में जो आप देख रहे हैं दरारें, अगर इसमें दरार है, इसमें दरार है और इसके बीच में जो जगह है वहां ये मिलते हैं। तो दरार, जोड़, भ्रंश, विदर, ये सारी चीज एक चीज समझ लीजिए कि जहां जहां जगह बनती है वहां मिलेंगे। बस इतना समझ लीजिए कि जहां जहां चीजें हैं, मतलब पत्थर है, जहां मिट्टी है, सब कुछ चीज है, उसके बीच में जहां जहां जगह मिलेगी वहां ये मिलेंगे। छोटे जमाव शिराओं के रूप में और बृहद जमाव परत के रूप में पाए जाते हैं। छोटे जमाव शिराओं, अब देखिए मान लीजिए यहां पर कुछ है, अब कुछ सालों बाद इसके ऊपर एक जमाव हो गया, उसके ऊपर एक जमाव हो गया, टेम्परेचर प्रेशर चेंज हुआ, तो यहां पर आपको जो रासायनिक और रासायनिक क्रियाएं हो रही हैं, मतलब फिजिकल और केमिकल क्रियाएं हो रही हैं, उससे आपको ये चेंज होता है। यानी कि जब आपकी प्लेटेस बनती है या आप कहें कि इग्नियस और कायांतरित चट्टानें बनती है, उसके नीचे आपको जस्ता, तांबा, जिंक और सीसा मिलेगा। इसके अलावा अवसादी सेडिमेंट्री चट्टानों के अनेक, इसमें भी बहुत सारे खनिज आपको मिलते हैं। आग्नेय और कायांतरित यानी इग्नियस और जो जिसको कायांतरित कहते हैं उसमें जस्ता, तांबा, जिंक और सीसा मिलता है। अवसादी यानी कि सेडिमेंट्री रॉक्स में, सेडिमेंट्री चट्टानों में आपको कोयला, जिप्सम, पोटाश और नमक मिलेगा। फिर से समझिएगा कि आग्नेय और कायांतरित में जस्ता, तांबा, जिंक और सीसा, और अवसादी चट्टानों में कोयला, जिप्सम, पोटाश और नमक।
कोयला और और भी ऐसे लौह अयस्क हैं जिनको बहुत स, स, लंबा समय लगता है बनने में। ऊष्मा, गर्मी और दबाव, जब आप कहें कि एक मान लीजिए ये जो कॉम्बिनेशन मैंने दिखाया ना कि यहाँ पर एक परत थी, फिर बहुत सालों बाद यहाँ परत आ गई, बहुत सालों बाद यहाँ परत आ गई, तो यहाँ पर टेम्परेचर, प्रेशर, गर्मी, कंप्रेशन, ये सारी चीजें इस पे लगती हैं और फिर केमिकल और जो फिजिकल रिएक्शन होते हैं उसके हिसाब से जो कंटेंट होता है वो कंबाइन होता है, मिलता है, और उससे आपको ये ऊष्मा, गर्मी और दबाव का परिणाम है कि आपको कोयला और लौह अयस्क मिलते हैं। धरातलीय धरातलीय चट्टानों के चट्टानों के अपघटन से भी खनिजों का निर्माण होता है और चट्टानों के घुलनशील तत्वों के अपरदन के पश्चात अयस्क वाली अपशिष्ट चट्टानें रह जाती हैं, जैसे बॉक्साइट। क्या होता है कि जैसे मान लीजिए ये एक एरिया है, जमीन है, इसका अपरदन हुआ, अपघटन हुआ, या फिर इसके ऊपर चीजें आई, या जो चीज के ऊपर चीज चली गई, तो इसका मतलब अगर ये चीज चली गई और जो बाकी बचा तो यहां पर आपको बॉक्साइट मिल जाएगा। उसके पश्चात यानी कि जब आप घुलनशील जो इसके ऊपर घुली घुली हुई चीजें जो होती है, मतलब जो पानी से या हवा से या चीजों से मिल के निकल जाती है, तो जो बचता है वहां पर आपको बॉक्साइट मिल जाएगा। पहाड़ियों के आधार तथा घाटी तल की रेत में जलोढ़ जमाव के रूप में कुछ खनिज पाए जाते हैं। मान लीजिए ये आपकी नदी बह के आ रही है, यहां चट्टान है आपकी, तो इस जगह पे और चट्टानों के बीच में, यानी कि पहाड़ियों के आधार, ये पहाड़ी जो है उसके आधार मतलब बेस की बात कर रहे हैं, और जहां नदी आ रही है उस इलाके में, यानी कि जहां जलोढ़ पहाड़ियों के आधार, पहाड़ के आधार बेस पे, और जो घाटी तल जहां पर वैली बनती है, इस तरीके से जो वैली बनती है वहां के जलोढ़ जमाव के रूप में भी कुछ खनिज पाए जाते हैं। मतलब यहां भी आपको, क्योंकि ये डिपोजिशन की जगह है, यहां पर आके चीजें रुक जाती हैं, जम जाती हैं, फिर इस पे टेम्परेचर, प्रेशर, पानी, ह्यूमिडिटी, दबाव, सब चीजों का इफेक्ट होता है, तो खनिज बन जाते हैं। इनको हम कहते हैं, ये जो पहाड़ियों के बेस पे और जो घाटी तल के रेत में जलोढ़ जमाव से जो बनते हैं, उनको, इन निक्षेपों को हम प्लेसर निक्षेप कहते हैं। क्या कहते हैं? प्लेसर निक्षेप। जिनका नाम मैं बता देता हूं, सोना, चांदी, टिन और प्लेटिनम। तो जितने भी महंगे महंगे मैंने आपको बताया, खासतौर पे सोना, चांदी और प्लेटिनम, ये कहां मिलते हैं आपको? ये आपको इस इलाके में मिलते हैं, पहाड़ियों के आधार और घाटी तल की रेत में जलोढ़ जमाव के रूप में। महासागरीय जल में जो ओशंस हैं, नमकीन पानी जहां पर है, समुद्र है, वहां पर भी बहुत सारे खनिज मिलते हैं। नमक तो मिलता ही मिलता है, मैग्नीशियम हम हमको मिलता है, हमें हमें हमारे पास तो एक जगह भी है, हमने हमको एक इकोनॉमिक जोन हमारे पास है जो हमने विश्व से लिया है, मतलब आ, हमारे वो सेंट्रल विश्व का एरिया है, अंतर्राष्ट्रीय एरिया, लेकिन वहां पर भी हम ये चीज निकाल सकते हैं। ब्रोमाइन, सामान्य नमक, मैग्नीशियम, ब्रोमाइन कहां से मिलता है? महासागरीय जल से मिलता है। तो खनिजों को जैसे मैंने कहा वर्गीकरण हम कैसे करते हैं, धात्विक, अधात्विक और ऊर्जा खनिज।
प्रायद्वीपीय चट्टानों में कोयला, धात्विक खनिज, अभ्रक और अनेक अधात्विक खनिज के अधिकांश भंडार संचित है। अगर हम मैप देखेंगे, जैसे मैं आपको दिखाऊंगा, तो हम देखेंगे कहां कहां पर कोयला और मेटल्स, धात्विक खनिज मतलब मेटल जिससे निकल सके, अभ्रक जैसे माइका और बहुत सारे अधात्विक यानी कि नॉन मेटल्स। तो प्रायद्वीप, प्रायद्वीपीय चट्टानें, जहां पर प्रायद्वीप है, हम जानते हैं प्रायद्वीप कहां कहां होता है, मतलब प्रायद्वीप एक ऐसी जगह होती है जहां पर तीन जगह से पानी होता है। तो प्रायद्वीप के पश्चिम और पूर्वी पार्श्व पर, जैसे हिंदुस्तान की बात करें तो ये प्रायद्वीप हो गया, इसके पूर्वी इस और इस भाग में, हिंदुस्तान का एक निचला वाला एरिया दिखा रहा हूं, इसके पश्चिमी और पूर्वी पार्श्व पे, मतलब एंड पे, पार्श्व मतलब एंड, पश्चिमी और ये आपका पूर्वी हो गया, पश्चिमी हो गया यहां पर। और असम की चट्टानों में, मैं आपको एक जगह दिखाऊंगा, असम की चट्टानों में खनिज तेल मिलता है। कहां खनिज तेल मिलता है, फिर से समझिएगा कि आपको खनिज तेल कहां मिलता है, गुजरात के पास, मुंबई के पास और असम में। गुजरात के पास, मुंबई के पास, असम में, और कुछ इलाकों में दाएं हाथ पे जो मैं पूर्वी, जो पश्चिमी और पूर्वी बता रहा हूं, तो पश्चिमी तो मैंने नाम ले लिया, बॉम्बे हाई वगैरह, पूर्वी पे भी जाएंगे हम, और मैं वो जगह दिखाऊंगा गुजरात और असम की चट्टानों में, गुजरात और असम की चट्टानों में। तो गुजरात और असम में खनिज तेल के निक्षेप हैं, और जहां प्रायद्वीपीय चट्टानें हम कहते हैं यहां पर, वहां पर खनिज अभ्रक और बहुत सारे अधात्विक खनिज मिलते हैं। राजस्थान में क्या मिलता है, यहां पर अलौह खनिज पाए जाते हैं जिसमें लोहा नहीं होता है, जिनका हमने अभी अभी नाम देखा। अलौह खनिज कहां पाए जाते हैं, राजस्थान में। तो ये अलग अलग जगहों का नाम ले रहा हूं मैं। उत्तरी भारत में, भारत में बात करें तो यहां पर जो ऐसे खनिज जिनकी मार्केट वैल्यू है, यहां खनिज है ऐसी बात नहीं है, लेकिन जो खनिज जिनकी हम बात करते हैं, जो उपयोग होते हैं, वो आमतौर पे यहां नहीं है। लगता कह सकते हैं कि उत्तरी भाग में लगभग इससे विहीन है, यानी जो खनिजों की मात्रा है उत्तरी भाग में, जैसे मैं अगर आपको यहां पर दिखाऊं तो उत्तरी भारत के विस्तृत जलोढ़ मैदान आर्थिक महत्व के खनिजों से लगभग विहीन है, यानी कि जहां जिसका आर्थिक वैल्यू है, जिसके जिसका एक जो हम निकालें और उससे हमें फायदा भी हो, लोग उसे यूज भी करें, वैसी चीज यहां नहीं उत्तरी भारत में, ध्यान रखिएगा। लेकिन अगर आप कहें कि भाई ये जमीन है, यहां पर हमें खनिज मिल रहा है, हम इसको कहने लगे कि ये तो भंडार और खदान हो गई, नहीं, नो। जब तक हम जब इसकी माइनिंग करेंगे, उत्खनन करेंगे, और अगर बाजार है वहां तक हम आराम से सस्ते दामों में इसे पहुंचा पाएंगे, मतलब यहां पर एक तो मिल जाए, हम उसको आराम से निकाल सके और उसे पहुंचा दें, इन तीनों चीजों की जब हमारे पास फैसिलिटी हो, अपॉर्चुनिटी हो, तभी हम कह सकते हैं कि अब ये हम खदान बना सकते हैं, भंडार बना सकते हैं। अदरवाइज हमारे लिए इसकी कोई वैल्यू नहीं होगी। आप कहें कि ये समुद्र है, आपके तट से ये 500 किलोमीटर दूर है, या चलिए 500 नॉटिकल माइल, यहां जाके ऐसा खनिज निकालो, निकालें जिसकी ना वैल्यू हो, यहां तक पहुंचाने में भी मेहनत लग जाए और जिसके लिए बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट करना पड़े, तो वो आप खदान या भंडार नहीं कह सकते उसको, राइट। अब बात करेंगे धात्विक खनिज की। अब खनिज में धातु होते हैं, इसका मतलब जो मिनरल्स है उसमें हमको मेटल्स मिलते हैं। एक खनिज ऐसा होता है जिसमें अलग-अलग चीजें कंबाइन होती है, मिली हुई होती है, और हम उसमें से एक चीज निकालते हैं अपने पर्पस की। तो ये तीन प्रकार के होते हैं। पहला है लौह खनिज। लौह खनिज जिनसे हम लोहा निकालते हैं, जिसमें भी Fe होगा, जिसमें भी आयरन होगा, जिसमें भी लोहा होगा, जिनसे हम लोहा प्राप्त कर सकते हैं, उन्हें हम कहते हैं लौह खनिज। लौह खनिज, लौह खनिज धात्विक खनिजों के कुल उत्पादन मूल्य के तीन चौथाई भाग का योगदान करते हैं। इसका मतलब कि जो लौह खनिज है, जो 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 मिनरल जिनसे हम लोहा निकालते हैं, वो धात्विक खनिज, इसका मतलब मेटल्स के जो उत्पादन है उसका तीन चौथाई यही है। इसीलिए इसको हम अलग से पढ़ते हैं। ये धातु शोधन उद्योगों के विकास को मजबूत मजबूत आधार प्रदान करते हैं। धातु शोधन का मतलब होता है कोई भी मेटल ले ले, कोई भी धातु ले ले, उसका अगर प्यूरिफिकेशन करना हो, रिफाइनमेंट करना हो, परिष्करण करना हो, तो उसके लिए इनका बहुत बड़ा रोल है। लौह अयस्क, लौह अयस्क यानी कि आयरन ओर, आयरन ओर ये एक आधारभूत खनिज है, यानी कि ये बेसिक खनिज है। बेसिक मतलब ये होता है कि जो चीज हमें मिलती है आपके नेचुरल प्रकृति में, इसीलिए ये बेसिक खनिज है, आधारभूत खनिज है। और जितने भी हम औद्योगिकी देख रहे हैं, जितने भी हम इंडस्ट्रीज देख रहे हैं, आप ये समझ लें कि औद्योगिक विकास की ये रीढ़ है, ये रीढ़ है, बैकबोन है, जिसके जैसे आदमी रीढ़ के बगैर, रीढ़ की हड्डी के बगैर सीधा नहीं खड़ा हो सकता, वैसे ही किसी भी उद्योग या किसी भी औद्योगिक विकास के लिए लौह अयस्क का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है किसी भी देश के लिए। अब इसके अलग अलग वर्जन है, लोहे के, लौह खनिज के अलग अलग वर्जन है। जैसे सबसे पहला होता है मैग्नेटाइट, इसका पहला पहला अक्षर लिखूंगा, यह है मैग्नेटाइट। यह है सबसे बढ़िया, सर्वोत्तम, बेस्ट कह सकते हैं आपको। ये बेस्ट, सर्वोत्तम प्रकार का लौह अयस्क है। और ये बेस्ट इसलिए है क्योंकि इसमें सत्तर प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत लोहा पाया जाता है, लोहे का अंश Fe, आयरन इसमें पाया जाता है।
सबसे बढ़िया क्यों है? क्योंकि इसमें होती है मैग्नेटिक प्रॉपर्टी, चुंबकीय गुण होते हैं। इस मैग्नेटाइट जो लौह अयस्क, लौह अयस्क की हम बात कर रहे हैं, सर्वोत्तम प्रकार इसका है मैग्नेटाइट, और इसमें ये बेस्ट इसलिए है क्योंकि 70% इसमें लोहा है और इसकी जो प्रॉपर्टी है वो ये है कि इसमें मैग्नेटिज्म है, चुंबकीय, इसमें चुंबकीय गुण होते हैं और इस चुंबकीय गुण के कारण इसका उपयोग किस उद्योग में ज्यादा होता है? विद्युत, इलेक्ट्रिसिटी, ईसीटी, इलेक्ट्रिसिटी उद्योग में सबसे ज्यादा इसका उपयोग होता है। इसके बाद आता है हेमेटाइट, इसके बाद आता है हेमेटाइट, मैग्नेटाइट हो गया। अब हम बात कर रहे हैं हेमेटाइट की। ये बहुत महत्वपूर्ण, महत्वपूर्ण औद्योगिक लौह अयस्क है और जिस, जिसका अधिकतम मात्रा में उप-, उपभोग होता है, यानी कि ये तो बेस्ट है, लेकिन ये जो हेमेटाइट है ये सबसे ज्यादा यूज होता है। सबसे बढ़िया है मैग्नेटाइट और सबसे ज्यादा यूज होने वाला है हेमेटाइट, हेमेटाइट। और इसमें लोहांश की मात्रा 50 से 60%, यानी कि लोहा जो होगा इस, इस अयस्क में, आयरन ओर में, जो कि कॉम्बिनेशन है बहुत सारी चीजों का जिससे हम लोहा निकालेंगे, उसमें जैसे मान लीजिए ये मिला, इसमें 50 टू 60, 50% लोहा होगा, बा-, बा-, 60% लोहा होगा, बाकी सब चीजें होंगी। यहां पर आप देखें तो अगर जो कोई चीज मिलती है आपको तो उसमें 70% आपको लोहा मिलेगा, बाकी, बाकी चीजें आप निकाल सकते हैं। लोहांश की मात्रा इसमें कम होती है जैसे मैंने बताया। और उसके बाद भारत बहुत बहुत ही बढ़िया हमारे पास लोहांश युक्त लौह अयस्क है, हम इसमें काफी, काफी धनी है। कौन कौन से इलाकों में मिलते हैं? इसमें लौह अयस्क उत्पादन में राज्यों का अंश, अब आप थोड़ा सा इसको समझिएगा कि लोहे का उत्पादन जहां जहां होता है वो अलग बात है और लोहा ज्यादा जहां मिलता है वो अलग बात है, यानी कि जहां पर भंडार है वो अलग हो जाते हैं। हो सकता है कि दोनों क्षेत्र सेम हो, हो सकता है दोनों क्षेत्र अलग हो, जहां उत्पादन ज्यादा होता है या जहां पर मिलते ज्यादा है, जहां पर भंडार ज्यादा है। तो अगर हम लौह अयस्क की बात करें तो सबसे बढ़िया, सबसे ज्यादा उड़ीसा में मिलता है। उड़ीसा में तो ऑलमोस्ट सभी कुछ मिलता है, झारखंड में भी ऐसा ही है क्योंकि देखिए आसपास वाले इलाके हैं ये। तो उड़ीसा में सबसे ज्यादा लौह अयस्क 33% है, झारखंड में 28%, छत्तीसगढ़ में 19%, कर्नाटक में 11% और बाकी मिला के पूरे देश के 9% है। एक इसमें एक बात बताना चाहता हूं आपको, एक रोचक तथ्य है ये, ये है रैट होल। रैट होल तो इसमें क्या है कि जितने भी खनिज वाली चीजें हैं वो सरकार के अंतर्गत आती है, लेकिन जैसे ही आप उत्तर पूर्व भारत में जाते हैं वहां पर जो जनजातीय क्षेत्र है उनको खनिजों का स्वामित्व दिया गया है कि लोगों के पास, समुदायों के पास ये मिला हुआ है। यहां पर सरकार, हर जगह तो सरकार के अंडर, अंडर में आता है, यहां पर उन्होंने, क्योंकि ये जनजातीय क्षेत्र है।
तो मेघालय में कोयला, लौह अयस्क, चूना और पत्थर और चूना पत्थर और डोलोमाइट, इसके काफी जबरदस्त निक्षेप हैं। तो जोवाई और चेरापूंजी, यहां पर जो परिवार रहते हैं वो इसकी, इसका कोयले का खनन करते हैं। तो वो एक सुरंग बनाते हैं, ऐसे सुरंग बनाते हैं। यहां पर कोयला मान लीजिए है, उसको निकालने के लिए लोग सुरंग बनाते हैं, ऐसे जाते हैं। तो ये जो है एक, एक होल बनाते हैं सुरंग के रूप में, इसी को ये रैट होल कहते हैं। इसी को हम रैट होल खनन, अगर रैट होल खनन आपसे पूछा जाए तो ये वहां की बात करेंगे आप, जहां पर जो इंडिविजुअल लोग हैं, समुदाय है, वो करते हैं, ना कि सरकार। और ऐसे ये, ये बिल्कुल रैट होल की तरह खुद जैसे चूहा नहीं एक अपना होल बनाता है, अंदर की तरफ घुस जाता है, उसी तरीके से बना के अंदर जाते हैं, लेके चले आते हैं। भारत में कुछ पेटियां हैं, कुछ जगह है, कुछ इलाके हैं जहां पर लौह अयस्क मिलता है। जैसे जगह देखिएगा, सबसे पहली है उड़ीसा झारखंड पेटी। ये है उड़ीसा झारखंड पेटी, ये लौह अयस्क के क्षेत्र में बता रहा हूं। और लौह अयस्क के क्षेत्र ये है, लेकिन लौह अयस्क खाने, ये जो ट्रायंगल में आप देख रहे हैं, लाल ट्रायंगल जो है, ये लौह अयस्क की खाने जहां पर बनी हुई है, जहां पर माइनिंग या ये कहें कि जहां पर खदानें बनी हुई, जहां से निकल रहा है, प्रोडक्शन हो रहा है, चीजें निकल रही है, प्रोडक्शन ही निकल रही है। तो लौह अयस्क क्षेत्र में ये वाले जो पहला क्षेत्र मैं बताना चाह रहा हूं, ये है उड़ीसा झारखंड क्षेत्र। ये उड़ीसा झारखंड क्षेत्र है जिसमें आप क्या क्या देख रहे हैं, गोवा है, केंझूर है, मयूरभंज है, ये इलाका। उसके बाद हम आते हैं छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र में दुर्गा बस्तर चंद्रपुर पेटी, यहां पर आइए, इधर पे आप आ रहे हैं छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र। तो छत्तीसगढ़ महाराष्ट्र में आप यहां पर आ गए और इस जगह पे आपको क्या क्या मिल रहा है छत्तीसगढ़ महाराष्ट्र में, दुर्गा बस्तर चंद्रपुर, चंद्रपुर। तो देखिए ये चंद्रपुर हो गया, ये बेलाडीला, यहां पर आप देखें दुर्ग, बालाघाट, बालाघाट में भी एक बताऊंगा, बालाघाट में भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज मिलती है, नागपुर का भी थोड़ा इलाका है इसमें, तो ये वाला इलाके की बात हो रही है इसमें। उसके बाद है कर्नाटक में बेल्लारी, चित्रदुर्ग, चिकमंगलूर, तुमकुर पेटी, यहां पर आ जाइए आप। यहां पर आप चित्रदुर्ग देख रहे हैं, बेल्लारी है, तुमकुरु है, मंगलुरु और चिकमंगलूर, कुद्रेमुख, शिव, ये केवल ट्रायंगल्स को देखिएगा, लाल ट्रायंगल। उसके बाद बात बता रहा हूं कि यहाँ पर एक ये पूरी पेटी है और इस, इस पूरे पेटी में विद्यमान है, लेकिन ये जो चार आप ट्रायंगल देख रहे हैं, यहां से यहां पर खदाने हैं, यहां पर खदाने जिससे निकल रहा है आयरन ओर या आयरन। इसके बाद थोड़ा सा एक इलाका गोवा और महाराष्ट्र राज्य में जो रत्नागिरी जिला है उसमें महाराष्ट्र गोवा पेटी, थोड़ा सा इलाका यहाँ पर भी है। ये रत्नागिरी है, यहाँ पर गोवा, गोवा आप देख रहे हैं, ये भी थोड़ा इलाका है। तो एक दो तीन चार, चार इलाके लोहा अयस्क के हो गए। अब हम आते हैं मैग्नीज पे।
तो मैग्नीज इस्पात, इस्पात इसका मुख्य रूप से इस्पात के विनिर्माण, विनिर्माण का मतलब होता है मैन्युफैक्चरिंग, प्रोडक्शन, तो इसके मैन्युफैक्चरिंग में प्रयोग किया जाता है इस्पात के, आयरन एंड स्टील, इस्पात, मैंगनीज का उपयोग इसमें किया जाता है। इसका उपयोग ब्लीचिंग पाउडर, कीटनाशक दवाएं और पेंट बनाने में भी किया जाता है मैंगनीज का। मैंगनीज का उड़ीसा मैंगनीज का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है और एक टन अगर आपको आयरन एंड स्टील बनाना है, एक टन 100 किलो जिसे कहते हैं, अगर एक टन बनाना हो तो उसके लिए आपको 10 किलोग्राम मैंगनीज की आवश्यकता होगी। कितने ग्राम की? 10 किलोग्राम। और मैंगनीज के उत्पादन क्षेत्र देख लिए जाए, इसमें आपके सबसे आगे आता है, जैसे मैंने बताया कि बाकी इलाके भी हैं, लेकिन उड़ीसा का अच्छा खासा 25%, मध्य प्रदेश 24% और कर्नाटक 22%, बाकी कुल मिला के 29% देते हैं। ये एक आइडिया रहे आपको कि लौह अयस्क की खदान होती कैसे है, अगर हमको लोहा निकालना है तो कैसी उसकी खदानें होती है, कुछ इस तरीके से होती है। कुछ नाम इसमें आए होंगे, जैसे आपको याद होगा मैंने बेलाडीला बोला भी, तो कन्नड़ भाषा में कुदरे इसका मतलब होता है घोड़ा। तो कर्नाटक के का जो पश्चिमी घाट है उसका चेहरा, उसका मुख जो है घोड़े की तरह दिखता है। तो बैलाडीला की पहाड़ियां बैल के डील, जैसे हम्प जिसे कहते हैं, उसका जो हम्प होता है बैल के, इस कारण से इसका नाम पड़ा है बैलाडीला, बैल का डील, हम्प। जो जैसे दिखता है वैसे वहां का नाम पड़ जाता है। ऐसे खनिज जिनमें लोहा नहीं होता, ऐसे खनिज जिसमें लोहा नहीं होता उन्हें हम कहते हैं अलौह खनिज, अलौह खनिज। तो इस खनिज में सीधी सी बात है कि लौह के आगे अ लगा हुआ है, इसका, इसका मतलब इन खनिजों में लोहा शामिल नहीं होता, इसमें लोहा नहीं होता। और इसको हम किस लिए उपयोग करते हैं जिनमें लोहा नहीं होता? धातु शोधन, मतलब मेटल को क्लियरेंस के लिए, उसको ये कहें कि शोधन करने के लिए, इंजीनियरिंग और विद्युत उद्योगों में ये बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं अलौह खनिज। अगर इसका एग्जाम्पल लेना चाहें तो तांबा है, बॉक्साइट है, सीसा है, सोना है। तांबा, तांबा, बॉक्साइट, सीसा, सोना, ये सारे अलौह खनिज में आते हैं जिनमें लोहा नहीं होता। अब तांबा क्या हुआ? तांबा का मतलब है कॉपर, कॉपर। तो कॉपर एक खनिज है और ये मेटल भी है। मेटल किस तरीके से? एक तो इसमें कॉपर का उपयोग देखिएगा, एक तो पहली बात यह है कि ये मेलिएबल है, धातुवर्ध्य है। इसका मतलब इसको पीट पीट के इसको आप इसकी शीट बना सकते हैं, पतली सी चादर बना सकते हैं। इसके अलावा ये हीट यानी गर्मी, इसका सुचालक होता है, ताप सुचालक है, यानी it's a good conductor of electricity.
इसी कारण से कॉपर का उपयोग खासतौर पे बिजली की तार बनाने, क्योंकि तारें भी बनाई जा सकती हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स में इसका और रासायन रासायन उद्योगों में इसका उपयोग किया जाता है। मध्य प्रदेश की जो बालाघाट खदानें हैं, बावन परसेंट वहाँ से ही हम निकालते हैं मैक्सिमम। बावन परसेंट पूरे देश का मध्य प्रदेश की बालाघाट खदानों से ही मिल जाता है। इसके अलावा झारखंड का जो सिंह सिंहभूमि जिला है और राजस्थान की खेतड़ी खदानें, ये कॉपर यानी कि तांबे के प्रमुख उत्पादकों में से है। अब आते हैं बॉक्साइट। बॉक्साइट का मेन आप समझ लीजिए, अगर बॉक्साइट आपके दिमाग में आता है या आपको सुनाई देता है तो समझ लीजिएगा कि हम एल्यूमिनियम की बात कर रहे हैं। इससे एल्यूमिनियम निकाला जाता है। ये ऐसा ओर है, ये ऐसा कॉम्बिनेशन है जिसमें एल्यूमिनियम जहाँ से निकाला जाता है। तो एल्यूमिना क्ले, एल्यूमिना क्ले जैसा दिखने वाला ये पदार्थ, मतलब एक मिट्टी की तरह दिखता है, एल्यूमिना क्ले मिट्टी की तरह ही दिखता है और ये बॉक्साइट होता है जिससे हम फाइनली एल्यूमिनियम प्राप्त करते हैं, एल्यूमिनियम निकालते हैं। एल्यूमिनियम एक बहुत बहुत उपयोगी और महत्वपूर्ण धातु है क्योंकि इसमें होती है लोहे जैसी शक्ति, और लोहा क्योंकि थोड़ा भारी होता है, एल्यूमिनियम हल्का होता है और ये भी सुचालक होता है, यानी कि ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, गुड कंडक्टर ऑफ हीट भी है। ताप और मतलब इलेक्ट्रिसिटी, ताप और विद्युत दोनों का ये अच्छा कंडक्टर है, सुचालक है, इसीलिए इसका उपयोग एल्यूमिनियम का इतना ज्यादा बढ़ जाता है। और इसमें जैसे मैंने कहा मेलिबिलिटी, पीट पीट के आप जो चादरें बना सकते हैं वो भी बहुत अधिक होती है। और मिलते कहां कहां है ये? ये अमरकंटक पठार में, मैकॉल की पहाड़ियों में, बिलासपुर कटनी, बिलासपुर कटनी के जो पहाड़ी क्षेत्र है, प्रदेश है, वहाँ पर ही मिलते हैं। और जैसे मैंने कहा उड़ीसा में तो ऑलमोस्ट सब कुछ मिलता है, तो उड़ीसा भारत का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक राज्य है। बॉक्साइट का कौन सा सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? ध्यान रखिए, ये उत्पादक की बात हो रही है, यहां पर उत्पादन सबसे ज्यादा होता है। तो बॉक्साइट उड़ीसा ये सबसे बड़ा बॉक्साइट का उत्पादक राज्य है, जहाँ कोरापुट जिले में पंचपतमाली, ये याद रखना है आपको, जहाँ पर कोरापुट जिला जो है वहाँ पर पंचपतमाली निक्षेप ये राज्य का सबसे बड़ा बॉक्साइट निक्षेप है। तो उड़ीसा, बॉक्साइट का मतलब उड़ीसा, उड़ीसा का मतलब कोरापुट जिला, उसके अंदर पंचपतमाली ये सबसे बड़ा बॉक्साइट का निक्षेप है, यानी कि यहाँ बॉक्साइट के डिपॉजिट सबसे ज्यादा है। यहाँ पर कुछ चित्र हैं, उनको मैं बताता हूं आपको। यहाँ पहली चीज तो ये तांबा उत्पादन में सबसे ऊपर देखिए, उत्पादन के राज्यों का अंश ये 2009-10 का है। सबसे बड़ा जो बॉक्साइट है वो उड़ीसा है। तो हम तांबा की बात करें, कॉपर की बात करें तो सबसे ज्यादा है आपके राजस्थान में, करीबन करीबन 49%, मध्य प्रदेश करीबन 30%, बाकी सब 7-8% और झारखंड 16%। ये तांबे की बात कर रहा हूं मैं, कॉपर की। यहां पर एक चित्र देख रहे हैं, ये ये है इस चित्र में यह दर्शाया गया है एक खदान, एक माइन, ये मलंज खंड में तांबा उत्पादन हो रहा है। यहां पर बॉक्साइट की खदान है, जो अभी अभी हमने बॉक्साइट देखा उसकी खदान इस तरीके से कुछ होती है। अब हम आते हैं अधात्विक खनिज पे। अधात्विक खनिज, अधात्विक खनिज जो होता है या जो होते हैं जिनमें धातु की प्रॉपर्टीज नहीं होती, ना मेलिएबल होते हैं, ना डक्टाइल होते हैं वो, ना अच्छे कंडक्टर होते हैं इलेक्ट्रिसिटी और आपके ताप के, यानी कि ना उसको पीट पीट के आप, आप वो बना सकते हैं चादर, ना वायर बना सकते हैं, ना वो अच्छे कंडक्टर होते हैं, ना वो चमकते हैं, लस्टर, लस्टर भी नहीं होता उसमें। तो इस खनिज में धातु नहीं होते, इस खनिज में धातु नहीं होते। तो कौन कौन से होंगे इसमें? पहला है अभ्रक, अभ्रक यानी कि माइका, अभ्रक यानी कि माइका। ये प्लेट यानी ऐसे प्लेट हुए ना, जैसे मान लीजिए जमीन की प्लेटें हैं, तो इसके मध्य में पाए जाते हैं। और पत्रण क्रम, पत्रण क्रम यानी बेस, इसमें जहां जहां आपके कॉम्बिनेशन होंगे, जैसे हर एक खनिज आपको इसी तरीके से मिलता है मैक्सिमम, तो पत्रण क्रम और प्लेटों में पाया जाता है। ये पारदर्शी, इसके कलर क्या क्या हो सकते हैं, या एकदम ट्रांसपेरेंट हो सकता है, आप इधर उधर देख सकते हैं इससे, या काला हो सकता है, हरा हो सकता है, लाल, पीला, भूरा, सभी कलरों में आपको माइका मिल सकता है। अब इसमें कुछ प्रॉपर्टी है। पहली चीज तो यह है कि इसमें परावैद्युत शक्ति यानी कि डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ अच्छी है, इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी, विद्युतीय प्रॉपर्टी बड़ी अच्छी है। इसके बाद ऊर्जा ह्रास का निम्न गुणांक, इसका मतलब अगर इससे एनर्जी पास हो रही है, एनर्जी दी जा रही है, तो ये एनर्जी या ऊर्जा कम से कम नुकसान करता है, लो लो पावर लॉस फैक्टर है। ऊर्जा का ह्रास या कमी, इसका बहुत कम गुणांक है, निम्न गुणांक है इसका। विषवाहन के गुण, इसका मतलब इसमें इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी है, अगर आप इसको लगा देंगे, इलेक्ट्रिसिटी पास हो रही है तो यहां तक, यहां पर कुछ नहीं जाएगी, ये इंसुलेट करेगा, रोक देगा उसको। और उच्च वोल्टेज की प्रतिरोधिता, अगर बहुत ज्यादा वोल्टेज, बहुत ज्यादा करंट मान लीजिए एक तरीके से, क्योंकि जहां करंट वोल्टेज पोटेंशियल डिफरेंस ज्यादा होता है वहां करंट ज्यादा बहता है, तो रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा है इसका, हाई वोल्टेज करंट के लिए बहुत अच्छा, इसकी प्रतिरोधिता उच्च वोल्टेज के लिए बहुत ज्यादा है। इस, इन्हीं सारी प्रॉपर्टीज को अगर हम देखें, यही सारी अगर इसकी अलग-अलग जो बेसेस है या इसकी संभावनाएं हैं, उसमें इसका उपयोग विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक उद्योगों में सबसे ज्यादा है। तो ये अपरिहार्य है, इंडिस्पेंसेबल है, यानी कि सबसे ज्यादा यूज होने वाला खास तौर पे विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक्स में माइका ही है, अभ्रक।
मिलता कहां पर है ये? छोटा नागपुर पठार के उत्तरी पठारी किनारा, बिहार झारखंड का कोडरमा, गया, हजारीबाग, बाग, पेटी, ये सब अभ्रक माइका के प्रोडक्शन में अग्रणी है। राजस्थान के अजमेर और आंध्र प्रदेश के जो नेलोर है, राजस्थान के अजमेर और आंध्र प्रदेश के नेलोर अभ्रक पेटी भी ये उत्पादक पेटी है अभ्रक की, माइका की। अब हम बात करते हैं चूना पत्थर की, लाइमस्टोन। क्या चूना पत्थर तो आपने देखा ही होगा, व्हाइट कलर का होता है, इसी से हम अपनी दीवारों की रंगाई पुताई करते हैं या इसमें मिलाते हैं कई चीजें। तो चूना पत्थर कैल्शियम और कैल्शियम कार्बोनेट Ca और CaCO3 और magnesium carbonate MgCO3, Mg2CO3 होगा, इसका कॉम्बिनेशन कुछ इस तरीके से होता है। तो जहां पर चट्टानों में calcium, calcium carbonate, magnesium carbonate हो तो चूना पत्थर कैल्शियम, कैल्शियम कार्बोनेट और मैग्नीशियम कार्बोनेट से बनी चट्टानों में मिलता है। जहां पर ये इनकी चट्टानें होंगी वहां आपको चूना मिलेगा। चूना पत्थर, पत्थर सीमेंट उद्योग, जैसे मैंने अभी भी बताया, ये सीमेंट उद्योग का एक कच्चा माल है, बहुत आधारभूत बेसिक कच्चा माल है और लौह प्रगलन की भट्टियों के लिए अनिवार्य है। जहां पर स्मेल्टिंग होती है आयरन की, यानी कि आयरन को पिघलाया जाता है, आयरन को अलग अलग शेप, साइज या या कंटेंट दिया जाता है, वहां पर जो भट्टियां हैं उसमें सबसे ज्यादा उपयोग उपयोगी है लाइमस्टोन। चूना पत्थर कहां कहां मिलता है सबसे ज्यादा? आप देखिए बाहर बाकी जगह तो मिलता है, लेकिन इसका उत्पादन कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, ये सब इलाके हैं इसके। अब दिक्कत यह है कि जो माइनिंग है इसमें बहुत सारे खतरे हैं। खतरे ये हैं कि सबसे पहले तो जो ये लोग हैं माइनिंग जो करते हैं वो फेफड़ों से, क्योंकि वो बहुत सारी हानिकारक गैसेस होती है, धुआं अपने अंदर लेते हैं और कभी-कभी माइंस में पानी आ जाता है, माइंस टूट जाते हैं और जल भर जाता है, बहुत सारे नुकसान हैं, प्रदूषण भी बढ़ता है माइन से। तो ये सारे नुकसान आप देख पा रहे हैं। तो ज़रूरी ये हो जाता है कि हम इस, इसको हम किलर इंडस्ट्री भी कहते हैं, घातक उद्योग है खनन, माइनिंग। तो इसके लिए एक सुरक्षा अच्छे से हो और पर्यावरण कानून को फॉलो किया जाए, उसका क्रियान्वयन किया जाए, ये जरूरी हो जाता है। अब हम बात करते हैं खनिजों का संरक्षण। खनिजों का संरक्षण मतलब क्या हुआ कि खनिज है बहुत कम, खनिज बहुत ही कम है और उनका संरक्षण बहुत जरूरी हो जाता है। बहुत जरूरी ये हो जाता है कि हम लोग डिपेंडेंट हो चुके हैं, हम डिपेंडेंट हो चुके हैं परंपरागत साधनों में, जैसे जैसे कि लकड़ी पे, उपले पे, कोयले पे, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, विद्युत, दोनों जल से आती है विद्युत और ताप विद्युत से, तो हम इस पे इस पे बिल्कुल आश्रित हो चुके हैं और हमारे पास इसका कंटेंट बहुत कम।
यानी हमारे पास खनिजों का संरक्षण करना बहुत जरूरी हो गया है। तो इसमें आप समझिए कि जो खनिजों, ये जो खनन योग्य निक्षेप है उसकी कुल राशि असार्थक अंश है। इसका मतलब जो खनन हम जिसका कर सकते हैं या फिर हम जो खनिज पा सकते हैं वो बिल्कुल नगण्य है, शून्य जैसा है। क्योंकि पूरे अर्थ क्रस्ट में अगर आप निकालेंगे कितने खनिज हैं तो केवल एक प्रतिशत है। पूरे अर्थ क्रस्ट में खनिजों की संख्या केवल एक प्रतिशत है। सौ अगर इकाइयां हैं पूरे, अगर सौ इकाई मान लीजिए पूरे अर्थ क्रस्ट को, पूरे भूमि को जो विश्व में व्याप्त है, उसमें केवल एक प्रतिशत खनिज होता है। तो खनिज निर्माण की जो भूगर्भिक प्रक्रियाएं, जो खनिज बनता है, खनिज को बनने में इतना समय लगता है कि पूछे मत, बहुत समय लग जाता है। टेम्परेचर, प्रेशर, ताप, कंप्रेशन, इतनी सारी चीजें इसमें लगती है और उसके बाद एक थोड़ा सा खनिज जाके पैदा होता है। ये खनिज इसीलिए बहुत सीमित है, ये जो खनिज संसाधन है ये सीमित है, लिमिटेड है और ये अनवीकरणीय योग्य है। इसका मतलब एक बार आपने यूज कर लिया तो उसको आप दोबारा नवीकरण नहीं कर पाएंगे, नॉन रिन्यूएबल है ये। तो खनिज हमारे पास रहे, उपलब्धता इनकी बनी रहे, तो जरूरी ये हो जाता है कि हमें इसका कंजर्वेशन करना है, इनका संरक्षण करना, ये बहुत जरूरी हो जाता है। तो अब सवाल उठता है कि संरक्षण करें कैसे भाई? पहली चीज तो ये है कि आपको इसको बहुत तरीके से, नियोजन से, प्लानिंग से और सतत पोषणीय ढंग से, इसके कहते, कहने का मतलब है सस्टेनेबल डेवलपमेंट, सिर्फ सस्टेनेबल संरक्षण, कि आप आज जैसे मान लीजिए एक मात्रा कहता हूं दस, दस खनिज अवेलेबल है, दस की मात्रा कह रहा हूं, ये नौ आप निकाल लें तो एक ही बचेगा ना आगे की जनरेशन के लिए। तो दस है तो अभी आप एक निकालिए, हो सकता है पचास साल बाद कोई एक और निकाल लेगा। इस तरीके से सस्टेनेबल आपको करना पड़ेगा। निम्न कोटि के अयस्कों का कम लागतों पर प्रयोग करने के लिए उन्नत प्रौद्योगिकियों का सतत विकास करना होगा। हमारे पास ऐसे भी अलग-अलग क्वालिटी वाले खनिज अवेलेबल हैं, तो उनका उपयोग उसके लिए हम प्रौद्योगिकी लगा सकते हैं, साइंस लगा सकते हैं, ताकि अगर किसी की, किसी की क्वालिटी अच्छी ना हो, किसी अयस्क की क्वालिटी अच्छी ना हो, तो उसको हम अच्छा कर सके, यूज कर सके। जैसे अगर आप कहें कि आयरन है, आयरन और जो सबसे ऐसे क्वालिटी का आता है, या कोल, कोल कोयला ले लीजिए, कोयला का जिस, जिसकी अच्छी क्वालिटी नहीं है उसको हम विद्युत बनाने के लिए उपयोग कर सकते हैं, जिसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है उसको, क्योंकि हीट तो पैदा कर ही सकता है। हम चाहते हैं कि जो धातु है, मेटल्स हम यूज करते हैं, उसका पुनः चक्रण हो, रीयूज, रीयूज हो उसका, बार बार आप इसका उपयोग कर सके। तो अभी मैं बात कर रहा था ऊर्जा संसाधन की। यहां पर आप कोयला खदान में एक अंदर का दृश्य देख रहे हैं, यहां पर भी लोग काम करते हैं। तो जो ऊर्जा संसाधन है किसी भी चीज आप ले लीजिए, आपके बोलने पर, आपके खाने, रोशनी, गाड़ी चलाना, कोई भी काम जो हो रहा है वहां एनर्जी लगती ही लगती है। अगर आप खड़े भी हैं तो भी एनर्जी लग रही है, अगर आप बैठे हैं तो भी एनर्जी लग रही है। एनर्जी तो हर जगह है। तो ऊर्जा संसाधन, ऊर्जा का उत्पादन जैसे हम किन खनिजों से करते हैं, कोयले से, कोयले को जलाते हैं, अच्छी खासी हीट निकलती है। पेट्रोलियम प्रोडक्ट है, पेट्रोलियम प्राकृतिक गैस, यूरेनियम और विद्युत से हम करते हैं ऊर्जा का उत्पादन। पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, कोयला और खास तौर पर पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, प्रोडक्ट्स जो है वो तो बहुत महंगे भी हैं और वो खत्म होने वाले हैं, मतलब नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज है। तो ऊर्जा संसाधनों को हम इस तरीके से वर्गीकृत कर सकते हैं, इसको इस तरीके से डिवाइड कर सकते हैं। एक तो है आपका परंपरागत साधन, एक है आपका गैर परंपरागत साधन। परंपरागत साधन मतलब जो सालों से, सालों से हम जिस पे डिपेंडेंट है और जो हम एकदम यूज कर रहे हैं और अभी भी इसका उपयोग उतना ही चल रहा है, जिसको हम परंपरागत साधन कहते हैं। ट्रिवियली, ट्रेडिशनली हम इसको यूज कर रहे हैं। तो परंपरागत साधनों में लकड़ी, उपले हो गए, गोबर के उपले, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस। प्राकृतिक गैस मतलब हो गया आपका ये नेचुरल गैस जो पेट्रोलियम, पेट्रोलियम के साथ मिलती है। पेट्रोलियम जहां मिलता है उसके ऊपर आपको प्राकृतिक गैस मिलेगी और विद्युत सम्मिलित है इसमें, इलेक्ट्रिसिटी। लेकिन गैर परंपरागत साधनों में जो हम ऐसा यूज नहीं करते हैं नॉर्मली, इसमें वो सारे संसाधन आ जाते हैं, वो सारे साधन आ जाते हैं जो हमेशा अवेलेबल है, जो हमको प्रकृति दे रही है, जिसका हमको दोहन करना है, जिसका हमको यूज करना है। तो गैर परंपरागत साधनों में सौर यानी कि सोलार, पवन, विंड, ज्वारीय, टाइडल, भूतापीय, अंदर जियोथर्मल, बायोगैस, परमाणु, ये सब ऊर्जा शामिल है। ऊर्जा के परंपरागत साधन जो एनर्जी के चले आ रहे सोर्स है, रिसोर्स है, जिसको हम यूज कर रहे हैं, जो साधन है, संसाधन है। परंपरागत मतलब परंपरा से जो चले आ रहे हैं, जिसका उपयोग हम करते चले आ रहे हैं। तो इसमें सबसे पहले बात करेंगे कोयले की, कोल की। तो भारत में कोयला बहुत अच्छी तरीके से ज्यादा पाया जाता है, बहुतायत में पाया जाता है, और ये जीवाश्म ईंधन है। जीवाश्म मतलब जो जीव है, जिसमें भी जो भी लिविंग बीइंग है, बायोटिक हो, जो भी बायोटिक चीज है, वो जब मर जाते हैं, जब उनका देहांत हो जाता है, तो उसके बाद टेम्परेचर प्रेशर, टेम्परेचर प्रेशर अलग अलग ताप दबाव के बाद जमीन के नीचे ये इसमें परिवर्तित होते हैं कोयले में। ऐसी पेट्रोलियम के साथ भी है। तो इसका उपयोग ऊर्जा के लिए, एनर्जी के लिए, चाहे वो उद्योगों में देना हो, चाहे वो घरेलू जरूरतों के लिए ऊर्जा देना हो, एनर्जी देनी हो, कोयले का बहुत बहुत ज्यादा उपयोग है हमारे यहां।
तो कोयला जो प्रोड्यूस होता है, बनता है, वो पादप से होता है, पेड़ों से होता है। ध्यान रखिएगा, पौधे पेड़, केवल पौधे पेड़ जो होते हैं वो जब जमीन के नीचे, जब उनकी देहांत हो जाता है, जब वो खत्म हो जाते हैं, जब वो जमीन के नीचे दब जाते हैं और जमीन के ऊपर बहुत सारी परतें बन जाती हैं, तो उन परतों के बनने के बाद नीचे क्योंकि ऑक्सीजन नहीं होती है या फिर कम होती है, बाकी टेम्परेचर प्रेशर के कारण ये परिवर्तित होते हैं और लाखों साल लगते हैं इसमें, लाखों वर्ष लगते हैं कोयले को बनने में। तो लाखों वर्षों तक इनका जब संपीड़न होता है, कंप्रेशन होता है, जब ये कंप्रेस्ड हो जाते हैं, तब इनका निर्माण होता है। तो जो संपीड़न है, जो कंप्रेशन हो रहा है, वो ये कहां हो रहा है, किस गहराई में हो रहा है, कितनी मात्रा में हो रहा है, ये कोयले के अलग-अलग प्रकार बनाते हैं। कहने का मतलब अगर जमीन है ये, यहां पर आपका संपीड़न हो रहा है, मतलब पेड़ पौधे देहांत हो गया और उसके ऊपर सब ये मिट्टी जमा हो गई, बहुत अर्थ मतलब अच्छा खासा मिट्टी जमा हो गई, और ये बहुत सालों से है, लाखों वर्ष से, और एक यहां पर जमा है और एक यहां पर जमा है। तो जो भी यहां पर टेम्परेचर, प्रेशर और कंप्रेशन, संपीड़न, उसके हिसाब से अलग-अलग कोयला बनेगा, अलग-अलग कोयला बनेगा। तो जो दलदली कोयला होता है, जिसे हम पीट कहते हैं, पीट, ये दलदली क्षेत्रों में मिलता है जिसमें कार्बन कम होती है, उसमें ह्यूमिडिटी ज्यादा होती है, इसका मतलब उसमें पानी का कंटेंट आपको अच्छा खासा मिलेगा और इसमें निम्न, निम्न ताप क्षमता है। जब इसको जलाएंगे, जब इसको आग देंगे तो इसमें से जो ऊर्जा प्रोड्यूस होगी, या ये जब जलेगा तो इससे जो एनर्जी निकलेगी, ऊर्जा निकलेगी, वो कम निकलेगी। इसे हम, ये शुरुआती, सबसे शुरुआती जो उथले उथले लेवल पे बनेंगे ना, उनका नाम है ये पीट। फिर आता है लिग्नाइट। ये निम्न कोटि का भूरा कोयला होता है। ये भी, इसकी भी कोटि बहुत अच्छी नहीं होती है क्योंकि ये भी मुलायम होता है और इसमें भी नमी होती है। नमी मतलब इसमें आर्द्रता की मात्रा होती है, पानी की मात्रा ज्यादा होती है। फिर हम आते हैं बिटुमिनस पे। ये ज्यादा गहराई पे होता है और नीचे चले जाएं आप और ज्यादा गहराई पे, तो गहराई में अच्छे खासे जब टेम्परेचर पे, जब बहुत अधिक तापमान से जो कोयला बनता है उसे हम बिटुमिनस कोयला कहते हैं, जो वाणिज्यिक प्रयोग से या ये कहें वाणिज्यिक क्षेत्र में बहुत लोकप्रिय है। इसका मतलब इसकी मार्केट वैल्यू बहुत अच्छी है क्योंकि इससे एनर्जी, ऊर्जा जो निकलती है वो बड़ी अच्छी निकलती है, उसकी मात्रा ज्यादा होती है। और सबसे ऊपर आ जाइए, सबसे टॉप पे, मतलब जो और नीचे होगा, यहां पर कहीं होगा, वो है आपका एंथ्रासाइट। ये सर्वोत्तम गुण वाला कठोर गुण वाला कठोर कोयला है, सबसे स्ट्रांग, सबसे कठोर कोयला, और जिसमें जो सबसे बेस्ट है इन सब में एंथ्राइट। फिर से समझिएगा, पीट सबसे ऊपर, लिग्नाइट, बिटुमस, बिटुमिनस, एंथ्रासाइट, पीट सबसे खराब, एंथ्रासाइट सबसे बढ़िया, बीच में लिग्नाइट, बिटुमिनस।
तो भारत में कोयला दो क्षेत्रों में पाया जाता है, एक को हम कहते हैं गोंडवाना क्षेत्र, एक को कहते हैं हम टर्शरी निक्षेप। टर्शरी जैसे प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, तो आप गोंडवाना को कह सकते हैं प्राइमरी, टर्शरी मतलब है लेकिन थोड़ा दूर पे है और कम है। तो गोड़ा, गोंडवाना कोयला जो क्षेत्र है ये धातु शोधन कोयला है। इसके संसाधन या ये कहें कि हम इसका इलाका अगर देखना चाहें कौन से इलाके में मिलता है, धातु शोधन मतलब जो मेटल को निकालने में या मेटल के क्लियरेंस में शोधन करने के काम में आता है। तो आप आइए पहले दामोदर घाटी, दामोदर घाटी में पश्चिम बंगाल और झारखंड, पश्चिम बंगाल ये इलाका हो गया, पश्चिम बंगाल ये वाला इलाका हो गया, ये वाला, और आपका झारखंड। तो इसमें ये जो इलाका, अब मैं आपको दिखा दूं ये, ये कोयले की जगह कौन कौन सी है। पहले तो ये देखिए कोयला का शायद क्षेत्र ये है, कोयला का क्षेत्र ये है। ये जो क्षेत्र है इसको हम कह रहे हैं कि प्राइमरी यानी कि गोंडवाना क्षेत्र है। ये जो इलाका है यहाँ पर कोयला का, इसको हम कह रहे हैं कि ये टर्शरी निक्षेप है, टर्शरी ये डिपॉजिट्स है। तो दामोदर घाटी हो गई, ये आपका दामोदर घाटी हो गई इधर पे, और उसके बाद आपके ये पश्चिम बंगाल झारखंड का इलाका हो गया, जिसमें आप ये झरिया देख रहे हैं, रानीगंज देख रहे हैं, बोकारो देख रहे हैं। इसके अलावा गोदावरी, महानदी, सोन और वर्षा नदी घाटी, गोदावरी, महानदी, सोन और वर्षा घाटी, जो ये इलाके हैं, ये इलाके यहां पर है। इसके बाद जो ये जो इलाके हो गए, मतलब ये जो मैंने बता दिया कोयला क्षेत्र हो गया, यहां से यहां तक ये पूरा कोयला क्षेत्र हो गया, ये पूरा कोयला क्षेत्र हो गया। और कोयला के खाने, देख क्षेत्र अलग है, यहां कोयला है लेकिन जहां पर खदान है, जहां से कोयला निकाला जा रहा है, वो कोयला खाने आपको कोरबा, ये सिंगरनी जो मैंने आपको बताया, ये जो नाम ट्रायंगल्स में दिए हैं वो है। लेकिन आप ट्रायंगल्स यहां भी देख रहे हैं, ये टर्शरी इलाका है। टर्शरी इलाका में अगर आप उत्तर पूर्वी इलाकों में आए तो आप देखेंगे मेघालय है, यहां पर मेघालय है, असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, इन इलाकों में ये भी इलाका है। और कहां कहां है, देखिए जहां ट्रायंगल बने हैं ये सब इलाकों में आपके कोयला है, लेकिन टर्शरी है, प्राइमरी यहां पर है। अब मैं बात करता हूं पेट्रोलियम की। गर्मी के लिए, प्रकाश के लिए, लाइट के लिए ईंधन पेट्रोलियम है। मशीन को स्नेहक, यानी जब मशीनों में, क्योंकि कोई भी मशीन तब तक नहीं चलेगी जब उसमें आप तब तक लुब्रिकेंट नहीं देंगे, तेल नहीं डालेंगे। तो तेल और ये स्नेहक जो होता है, लुब्रिकेंट कहां से आता है? जैसे वैक्स जो होता है, मोम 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 जो आता है वो पेट्रोलियम से आता है। आप जो अपने होंठों पे वैसलीन जली लगाते हैं वो इसी से आता है, स्नेहक कहते हैं इसको, लुब्रिकेंट। और इसके अलावा बहुत सारे विनिर्माण उद्योग है, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज है, जिसके लिए कच्चा माल पेट्रोलियम देता है, पेट्रोलियम। तो पेट्रोलियम रिफाइनरी एक तरीके से नोडल इंडस्ट्री समझ सकते हैं आप, नोडीय बिंदु है किस किस के लिए, सिंथेटिक टेक्सटाइल, फर्टिलाइजर्स और बहुत सारे केमिकल आपके जो उद्योग है। कहने का मतलब कि ये तेल शोधनशालाएं यानी कि संश्ले-, संश्लेषित वर्ष, जिसको मैं सिंथेटिक टेक्सटाइल कह रहा हूं, फर्टिलाइजर यानी उर्वरक, और बहुत सारे केमिकल या असंख्य रसायन उद्योगों के लिए एक सेंटर पॉइंट का काम करता है। इसका मतलब बहुत जरूरी है ये पेट्रोलियम। तो भारत में कुल पेट्रोलियम उत्पादन 63% कहां से होता है? मुंबई हाई से। मुंबई हाई यहां पर है, मुंबई हाई यहां पर है। आप देखिए तेल क्षेत्र, तेल क्षेत्र अभी मैं इस पे आता हूं, पहले हम यहां देख लें कि 63% जो है मुंबई हाई से होता है, 18% गुजरात से और 16% असम से प्राप्त होता है। तो इन क्षेत्रों को मैं दिखाना चाहूंगा। ये जो रेड स्क्वायर बने हैं, रेड लाल स्क्वायर बने हैं, वो तेल क्षेत्र है। तो तेल, तेल क्षेत्र कहां हो गए? जैसे मैंने बताया यहां पर कि मुंबई हाई में सिक्सटी थ्री, सिक्सटी परसेंट से ऊपर आपका मिलता है। ये गुजरात का इलाका है, यहां पर देखिए दो इलाके आपको दिख रहे हैं। ये अंकलेश्वर, अभी मैं नाम लूंगा इसका। इसके अलावा ये इलाके देखिए चार, चार इसमें डब्बे बने हुए हैं, यहां पर भी पेट्रोलियम की मात्रा अच्छी खासी मिलती है या है इसके डिपॉजिट्स हमारे पास। तो अंकलेश्वर गुजरात का सबसे महत्वपूर्ण तेल क्षेत्र है। फिर से मैं दिखाना चाहूंगा आपको, ये अंकलेश्वर ये गुजरात में है, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्षेत्र है। जैसे बता दिया 63% तो मुंबई हाई से, मुंबई हाई, मुंबई के पोर्ट से थोड़ा सा दूर है ये। इसके अलावा असम भारत का सबसे पुराना तेल उत्पादक राज्य है, यानी कि जब, जब तक गुजरात और इसमें नहीं खोज की गई थी तब उससे पहले, सबसे पहले अंग्रेजों ने असम में इसकी खोज कर ली थी, तो असम सबसे पुराना है। डिगबोई, नहरकटिया, मोरन, हुगरी गजन, हुगरी, हुग रीजन और ये जो चीज है ये तेल के उत्पादक क्षेत्र है। फिर से बताता हूं, डिगबोई, नहरकटिया, मोरन, हुगरीजन। यहां पर देखिए, यहां पर है डिगबोई जो मैंने अभी अभी नाम लिया, नहरकटिया, और जो तीसरा नाम है जो यहां पर आप नहीं देख पा रहे वो है मोरन हुगरीजन, ये असम के इलाके हैं। अब आते हैं हम प्राकृतिक गैस पे। प्राकृतिक गैस हमेशा मोस्टली वहीं मिलती है जहां पर पेट्रोलियम होता है। तो पेट्रोलियम जहां होता है उस, उस क्योंकि गैस होती है पेट्रोलियम के ऊपर मिलती है, तो सबसे पहले प्राकृतिक गैस निकाली जाती है, यानी नेचुरल गैस जिसे हम कहते हैं। और यही सीएनजी है जो आप बहुत शहरों में सुनते हैं, सीएनजी सीएनजी, यही प्राकृतिक गैस है। तो प्राकृतिक गैस, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि एक नोडल एजेंसी क्या है, नोडल चीज क्या है, पेट्रोलियम, उसी के आसपास सारी चीजें चलती है ऊर्जा के माध्यम से, ऊर्जा के संदर्भ में। तो प्राकृतिक गैस ये भी ऊर्जा का एक साधन है और पेट्रो रसायन के औद्योगिक कच्चे माल के रूप में प्रयोग किया जाता है। पेट्रो रसायन यानी जो पेट्रो केमिकल इंडस्ट्री है उसके लिए जो कच्चा माल मिलता है या कहे रॉ मटेरियल, ये प्राकृतिक गैस ही है। कार्ब अगर आप प्राकृतिक प्राकृतिक गैस या जो सीएनजी कहें या फिर इस नेचुरल गैस को जब आप जलाएंगे या फिर उससे ऊर्जा उत्पन्न करने, करने की कोशिश करेंगे तो इससे कार्बन डाइऑक्साइड कम से कम निकलती है।
अगर आप पेट्रोल जलाएंगे, डीजल जलाएंगे तो आपको बहुत ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। तो कार्बन डाइऑक्साइड हमें ये अर्थ के तापमान को बढ़ाती है, इससे, इससे ग्लोबल वार्मिंग कह, कहते हैं, ग्लोबल वार्मिंग होती है। तो सबसे जरूरी बात अब विश्व में यही है कि कार्बन डाइऑक्साइड कम से कम उसका प्रोडक्शन किया जाए या कम से कम ये निकल पाए। तो प्राकृतिक गैस में फायदा ये है कि जब हम इसको, इसको ऊर्जा के रूप में यूज करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड कम से कम निकलती है। इसीलिए कंप्रेस्ड नेचुरल गैस सीएनजी, मतलब गैस को जब कंप्रेस कर दे तो वो लिक्विड फॉर्म में आ जाती है। तो सीएनजी जो, जो है ये सबसे अच्छा, सबसे बेहतरीन स्रोत है जो गाड़ियां वाड़ियां चलाते हैं ना, उसमें लग, उसमें डालने का, क्योंकि ये पर्यावरण अनुकूल है, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बहुत कम है। कहां कहां मिलता है ये? कृष्णा गोदावरी नदी बेसिन, मुंबई हाई, उसके आसपास के क्षेत्र, खंबात की खाड़ी, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, यहां पर इस प्राकृतिक गैस के, नेचुरल गैस के बहुत अच्छे, बहुत ज्यादा भंडार पाए गए। इन इलाकों में को मैं आपको दिखाता हूं। यहां पर हम देखेंगे ये आपका मुख्य सुरक्षित प्राकृतिक गैस, ये इलाके आप देख रहे हैं क्योंकि मुंबई हाई में आपको मिल रहा है, यहाँ पर है, इस जगह पे भी है, और यहाँ अंडमान निकोबार में भी खैर दिखाया नहीं है लेकिन यहाँ पर भी है, और ये इलाका है, इस जगह पे भी है। ये सारे इलाके हैं जहां पर ये, यहाँ पर भी है, इस जगह पे भी, ये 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 ये, ये यानी कि ये गुजरात का एरिया हो गया, मुंबई हाई के पास हो गया, ये, ये राजस्थान का एरिया हो गया, गुजरात के आसपास हो गया, और फिर आपका थोड़ा सा नीचे की तरफ अगर नॉर्थ, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में आएंगे तो यहाँ पर भी है। कहने का मतलब ये है कि फिर से मैं आपको बताऊंगा जगह कौन कौन सी है इसकी, हमें जानना जरूरी है। कृष्णा गोदावरी नदी बेसिन, मुंबई हाई, उसके आसपास के क्षेत्र, खंबात की खाड़ी जो मैंने आपको ये दिखाया, ये खंबात की खाड़ी हो गई, यहाँ पर ये खंबात की खाड़ी है, ये खाड़ी है। और इसके बाद हमने बात की अंडमान निकोबार द्वीप समूह, यहाँ पर इसके अच्छा खासे भंडार है। सीएनजी के लिए या फिर आप कहें नेचुरल गैस के लिए एक बात करना बहुत जरूरी है, वो है 1700 किलोमीटर लंबी Hazira Vijaypur Jagdishpur HVJ gas pipeline कहते हैं। फिर से समझिए, 1700 किलोमीटर लंबी हजीरा विजयपुर जगदीशपुर एचवीजे कहते हैं गैस पाइपलाइन। ये मुंबई हाई और जो बेसिन है उसको पश्चिमी और उत्तरी भारत के उर्वरक विद्युत और बाकी औद्योगिक क्षेत्र से जोड़ती है। यानी कि आप समझ लीजिए जहां से पैदा होती है या जहां निकाली जाती है प्राकृतिक गैस, उसको पाइप के जरिए उन इलाकों में पहुंचा दिया जाता है जहां पर इनकी जरूरत है या जहां पर इनकी इंडस्ट्रीज है। तो ये एचवीजे लाइन आप देखें यहां से निकलता है और ये सब एक बनाया हुआ है, ये एचवीजे लाइन है। यहाँ पर, यहाँ पर जहां जहां इसकी जरूरत है वहां इसको इस तरीके से पहुंचा दिया गया है। इसको बहुत पूछा जाता है, इसलिए इसको याद रखिएगा। अब आते हैं हम इलेक्ट्रिसिटी पे, विद्युत पे। विद्युत तो हर जगह है, इलेक्ट्रिसिटी तो हर जगह है। दो प्रकार से हम उत्पन्न कर सकते हैं इसको, या तो पानी इस तरीके से जा रहा हो और गिर रहा हो, इसमें पोटेंशियल एनर्जी होती है, यहाँ टरबाइन लगा दीजिए, टरबाइन घूमेगी, टरबाइन घूमेगी तो हमारे पास साइंस में, फिजिक्स में जो अलग अलग लॉज है उस हिसाब से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन होगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन से पैदा होगी इलेक्ट्रिसिटी। पहला तरीका यह है। दूसरा यह है कि आप पेट्रोलियम को, कोयले को या प्राकृतिक गैस को जला सकते हैं। इससे क्या होता है कि जो, जो भी एनर्जी निकलती है वो टरबाइन को घुमाएगी और टरबाइन को, क्योंकि अल्टीमेट टरबाइन को घुमाना है आपको, बेसिकली मैग्नेटिक इंडक्शन प्रोड्यूस करना है, तो उससे ताप विद्युत उत्पन्न होती है। तो ये दो तरीके हैं जिससे हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकते हैं। अगर बहता हुआ तेज जल है, बहुत तेज जल बह रहा है, तो उससे बहुत आसानी से जल विद्युत हम उत्पन्न कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि जो जल, बहता जल है वो रिन्यूएबल सोर्स है, नवीकरणीय योग्य संसाधन है। भारत में जितनी भी परियोजनाएं हैं उसमें मोस्टली बहुउद्देशीय मल्टीपर्पस पर्पस परियोजनाएं हैं, प्रोजेक्ट हैं, जिनका एक बहुत जरूरी काम, मेन मेन उद्देश्य है विद्युत, इलेक्ट्रिकल एनर्जी पैदा करना। जैसे भाखड़ा नंगल, दामोदर घाटी कॉरपोरेशन, कोपिली हाइडियल परियोजना, इनका मेन काम यही है, बाकी कामों के अलावा कि इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करना। ताप विद्युत, ये ताप विद्युत कैसे पैदा हो सकती है? आप कोयला को जला दीजिए, पेट्रोल को जला दीजिए, प्राकृतिक गैस को जला दीजिए, उससे जो भाप या फिर जो भी एनर्जी प्रोड्यूस होगी वो वो आपके विद्युत पैदा करेगी। थोड़ा सा कॉस्टली अफेयर है, लेकिन ये होता है, ये करते हैं, हमारे यहाँ होता है। तो अब दिक्कत ये है कि ये सारे जो हैं कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, ये नॉन रिन्यूएबल है, मतलब एक बार इसको आपने यूज कर लिया तो दोबारा ये पैदा नहीं होंगे, तो ये भी इसमें एक समस्या हो सकती है। हमने प्राकृतिक गैस की बात की, हमने यहां पर विद्युत की बात की। तो अब इसके बाद एक जरूरी बात यह आती है कि गैर परंपरागत ऊर्जा के साधन। हम जब परंपरागत ऊर्जा की बात करते हैं तो हमारे देश में ऊर्जा का जो उपभोग है, जनसंख्या काफी अच्छी खासी है, लाइफस्टाइल लोगों की चेंज हो गई है, अर्बन एनवायरनमेंट में लोग आ गए हैं, बहुत अच्छी तरीके से लोगों के पास अब थोड़ा सा पैसा वैसा भी है, तो हम बहुत ज्यादा जोर हम लगा रहे हैं ऊर्जा पे, ऊर्जा बहुत ज्यादा यूज कर रहे हैं। तो कोयला, तेल और जो गैस है, नेचुरल गैस जो हम मोस्टली मोस्टली हम उसका आयात करते हैं, ये जीवाश्म ईंधन है और ये लाखों साल लगते हैं इनको बनने में, तो इस पे हम बहुत ज्यादा निर्भर है, इस पे ज्यादा बहुत ज्यादा प्रेशर पड़ रहा है। लेकिन दिक्कत इस बात की है कि ये जो जितने भी जीवाश्म ईंधन है ये सारे के सारे पर्यावरण को खराब करते हैं, यानी कि पर्यावरण में ये उस तरीके की विषैली गैसेस या कार्बन डाइऑक्साइड पैदा करते हैं जो आगे के जनरेशन के लिए खराब है, हमारे लिए भी खराब है। तो इन गैर परंपरागत साधनों में आते हैं वो ऊर्जा संसाधन जिनसे पर्यावरण साफ रहता है या उनसे कोई दिक्कत नहीं है, जैसे पवन ऊर्जा हो गई, ज्वारीय ऊर्जा है, जैविक ऊर्जा है, इनको अपनाना बहुत जरूरी हो जाता है। तो गैर परंपरागत ऊर्जा के साधनों के बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले आता है इसमें परमाणु या आणविक ऊर्जा।
परमाणु यानी एटॉमिक एनर्जी की बात हम कर रहे हैं। होता यह है कि जो एटम है उनमें बड़ी जबरदस्त एनर्जी, एटम के अंदर, एटम के अंदर अगर आपको ध्यान हो तो एक एटम के अंदर न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के अंदर आपके प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं और इलेक्ट्रॉन जो है इसके आसपास ऐसे चक्कर काटते रहते हैं। तो ये जो एनर्जी है इसके अंदर, अगर आप किसी दो, ये कहें कि इसके अंदर के कंटेंट को मिलाएं, मैं इसमें बहुत साइंस में नहीं जा रहा हूं, दो कंटेंट को मिलाएं तो उसको हम कहते हैं न्यूक्लियर फिशन, जोड़ना। तो जैसे ये मिलते हैं आपस में, ये अणु बड़ी जबरदस्त एनर्जी प्रोड्यूस होती है। इसी तरीके से अगर एक अणु को आप दो भाग में बांट दीजिए, ये दो भाग में अणु में चेंज हो गए तो बड़ी जबरदस्त एनर्जी प्रोड्यूस होता है, इसे कहते हैं, ये है न्यूक्लियर फ्यूजन क्योंकि मिल रहा है, और ये है न्यूक्लियर फिजन क्योंकि ये टूट रहा है। लेकिन इन दोनों में ही बड़ी जबरदस्त एनर्जी होती है। आपको हीरा हिरोशिमा नागासाकी याद होगा, दो शहर बर्बाद कर दिए थे इसी एनर्जी ने। तो ये इन एनर्जी को, ये जो बर्बादी की बात थी वो 1950 की बात हो गई, लेकिन आज की हम बात करें तो इस एनर्जी को हम हार्नेस कर सकते हैं, उपयोग कर सकते हैं एज अ गैर परंपरागत ऊर्जा साधन। इससे हम विद्युत पैदा कर सकते हैं। अब ये जो एटम्स है ना, और उसके अंदर जो मैंने बताया अणु है, वो स्पेसिफिक अगर आप बात करें तो यूरेनियम और थोरियम, यूरेनियम और थोरियम बेसिकली ऐसे एलिमेंट्स होने चाहिए जिनमें ये हो सके। तो यूरेनियम और थोरियम झारखंड और राजस्थान की, एक तो झारखंड हो गया और राजस्थान की अरावल अरावली जो पर्वत श्रृंखलाएं हैं उनमें पाए जाते हैं, और जिससे हम परमाणु और आणविक ऊर्जा पैदा कर सकते हैं। केरल में मिलने वाली जो मोनाजाइट मोनाजाइट रेत है, इसमें भी थोरियम मिलता है। तो अगर आप परमाणु की बात करें तो यूरेनियम और थोरियम आपको पता होना। सौर ऊर्जा, धूप तो हमारे यहां हर जगह है, ऑलमोस्ट पूरे देश में हमको धूप मिलती ही मिलती है, कुछ इलाकों को छोड़ दे तो। तो भारत एक उष्णकटिबंधीय देश है। हम जिस अक्षांश देशांतर में आते हैं, खासतौर पे अक्षांश में जो आते हैं, हम उष्णकटिबंधीय देश है। इसीलिए यहां सौर ऊर्जा यानी कि जो सर, क्योंकि विषुवत वृत्त हो गया और आईटीसीजेड जो है वो थोड़ा सा ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन वो इलाका हमारे पास है। तो यहां पर सूर्य की ऊर्जा या सनलाइट, सन रेज बढ़िया बढ़िया तरीके से आती है, अच्छी तरीके से आती है, तो उनका दोहन, उनका एक्सप्लॉयटेशन या उनका उपयोग हम बहुत अच्छे से कर सकते हैं। इसमें क्या है, एक फोटोवोल्टाइक टेक्नोलॉजी होती है कि यहां से आपकी सन एनर्जी आई, उसको हमने फोटोवोल्टाइक सेल होता है जो इस सन एनर्जी को, इस लाइट को, इस ऊष्मा को कन्वर्ट कर देता है इलेक्ट्रिसिटी में, इलेक्ट्रिसिटी में। तो इसे हम फोटोवोल्टाइक प्रौद्योगिकी कहते हैं, टेक्नोलॉजी कहते हैं, और इससे धूप को सीधे हम विद्युत में चेंज कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी में। तो भारत के जो सुदूर के क्षेत्र हैं, ग्रामीण क्षेत्र, वहां पर सौर ऊर्जा बहुत लोकप्रिय है। हर जगह आप अब सौर ऊर्जा देखेंगे। अगर आपको पता हो तो केरल का जो एयरपोर्ट है, जो हम कोची के नाम से जानते हैं, वो पूरा का पूरा जो एयरपोर्ट है केवल सौर ऊर्जा से ही चलता है, वो पहला ऐसा है। और जिसके प्रयोग से ग्रामीण घरों में उपले और लकड़ी, जो उपले और लकड़ी जलाया जाता था और जिससे महिलाएं सौ सिगरेट का धुआं एक एक बार के खाने बनाने में वो अंदर ले लेती थी, उसको हम कर सक कम कर सकते हैं और पर्यावरण संरक्षण में इसका योगदान भी है और कृषि कृषि में इसकी खाद्य की आपूर्ति भी होगी। पवन ऊर्जा, हवा, हवा तो हर जगह है। यहां मैं कुछ जरूर चित्र दिखाऊंगा आपको, पहले मैं आपको चित्र दिखा दूं, उसके बाद हम इन कंटेंट पे आएंगे। आप ये देखें कि ये सौर ऊर्जा संचालित इलेक्ट्रॉनिक दुग्ध परीक्षण उपकरण है। ये पूरी तरीके से कहां से चल रहा है? सन एनर्जी से, सोलर एनर्जी से चल रहा है, सूर्य से प्राप्त ऊर्जा से। यहां पर हम बात करेंगे अभी अभी इसके बाद, ये जब भी मैं विंडमिल की बात करूंगा या पवन ऊर्जा की बात करूंगा तो ये विंडमिल होती है, ये घूम, हवा के वेग से ये घूमती है। जब घूमती है तो यहाँ पर एक बाकायदा इक्विपमेंट इंस्ट्रूमेंट लगाए गए हैं जिससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। इनको हम फार्म कहते हैं, फार्म। ये पवन चक्की नगर कोयल का चित्र है। यहां पर आप देखें ये बायोगैस संयंत्र है। जितनी भी गंदगी है प्रोड्यूस होती है, चाहे गोबर हो चाहे कोई भी चीज हो, ये इसमें अंदर डाल दीजिए और उसके बाद ये अपने आप इसमें फर्मेंटेशन और सब चीजें होने लगेंगी, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है इसमें काम करेंगे और गैस प्रोड्यूस होगी। तो पवन ऊर्जा की मैं बात करूं, भारत में विश्व का हैसियत देखा जाए तो हम पवन महाशक्ति हैं, पवन महाशक्ति है। शायद हम लोग पांचवें नंबर पे आते हैं जहां तक पवन महाशक्ति का सवाल है। ये जो जहां पर ये लगे होते हैं इसको हम फार्म कहते हैं। तो भारत में ऊर्जा फार्म के विशालतम पेटी हमको तमिलनाडु के नगर कोयल से मदुरई तक अवस्थित है। मतलब नगर इस तमिलनाडु में आ जाए, वहां से नगर कोयल एक, एक इलाका है, वहां से मदुरई तक। तो ये जो है यहां से यहां तक, मतलब बहुत बहुत लंबा फैला हुआ है, क्योंकि यहाँ हवा बड़ी अच्छी चलती है, जिससे अगर 10 किलोमीटर प्रति घंटा से अच्छी हवा है तो आप ये लगा सकते हैं। तो फिर से समझिएगा कि हमारे यहाँ ऊर्जा फार्म है तमिलनाडु में, खासतौर पे नगर कोयल से मदुरई तक। इसके अलावा आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, गुजरात, केरल, महाराष्ट्र, लक्षद्वीप, वहां पर भी बहुत अच्छी हवा आती है और बहुत चांसेस हैं इसके लगाने के, और यहाँ पर हमारे पवन ऊर्जा फार्म व्यवस्थित है, यहाँ पर लगे हुए हैं। नगर कोयल और जैसलमेर देश में पवन ऊर्जा के प्रभावी प्रयोग के लिए किए जाते हैं, यानी कि यहाँ पर असली में एक्चुअल में पवन ऊर्जा का इस्तेमाल हम विद्युत बनाने के लिए करते हैं, नगर कोयल और जैसलमेर। दो इसका प्रतिशत कम है, लेकिन फिर भी ये एक गैर परंपरागत है, इसको हमको यूज करना चाहिए। बायोगैस ग्रामीण इलाके देखिए, ये ग्रामीण इलाका है, यहां पर क्या हो रहा है कि झाड़ियां, जो कृषि से चीजें बचती हैं, एग्रीकल्चर से, पशुओं और मानव जो एक्सक्रीटा करते हैं, जो जो उनका वेस्ट निकलता है, उसका हम उपयोग घरेलू उपभोग हेतु बायोगैस उत्पन्न करने के लिए कर सकते हैं। इन सबको एक एक टैंकर में डाल दीजिए, इसे बायोगैस संयंत्र कहते हैं। इसके अंदर डाल दीजिए, पशु का गोबर प्रयोग करके जो गोबर निकल, गोबर से जो गैस बनती है वो ग्रामीण भारत में बहुत प्रचलित है। इसको हम गोबर गैस प्लांट कहते हैं, यानी कि गोबर से जो गैस निकले और उसको यूज कर सकें, खासतौर पे अपने ऊर्जा का एक कहें प्रारूप में, उसे हम गोबर गैस प्लांट कहते हैं। बायोगैस किसानों को दो प्रकार से फायदा करती है, एक तो वो ऊर्जा तो दे ही रही है, एनर्जी तो दे ही रही है, दूसरा जब ये ऊर्जा इससे निकल जाती है तो ये जो अंदर जो कंटेंट है जब ये मिक्स हो जाता है और इससे गैस वैस निकल गई तो ये जो बनता है ना, ये कंपोस्ट बन जाता है, मैन्योर बन जाता है। कहने का मतलब ये एक उन्नत प्रकार के उर्वरक के रूप में भी काम करता है। यहां पर आपको मैं कुछ चित्र में दिखा दूं कि ये आणविक, जहां ट्रायंगल है, ये आणविक क्षेत्र है, काकरापारा तारापुर ट्रॉम्बे में है ये, रावत भाटा, कैगा और कलपक्कम, ये सारे जो भी देख रहे हैं, नरोरा, रावत भाटा, काकरापारा, तारापुर जो ट्रॉम्बे है, ये फ्रांस और अमेरिका अलग अलग देशों के और रशिया उनके सहयोग से स्थापित किए गए हैं। जो कलपक्कम है वो हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान ने ही इसमें काम किया है और ये चालू है। इसके अलावा एक और चीज रह गई बतानी, वो ये है तापीय। तापीय तापीय अभी आएगा। तापी मतलब जियोथर्मल, जहां पर आप इस तापी की बात करते हैं तो ये गोल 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 जो बने हुए हैं तापी, यहां से यहां पर हीट, अभी मैं इसका उसको अभी आपको बता रहा हूं। एक ज्वारी ऊर्जा है, एक भूतापीय ऊर्जा है, ये भी गैर परंपरागत स्रोत है। ज्वारी ऊर्जा, कभी आप ऐसी जगह गए हैं जहां पर बहुत अच्छी लाइट जो लाटा चलती है, यानी वेव्स आती है समुद्र के किनारे, कभी कभी ऐसी समुद्र की, की वेग से वेव्स आती हैं कि आप गिर जाते हैं, आप अपने को आपको संभाल नहीं पाते, यानी कि उनमें एनर्जी है, जबरदस्त एनर्जी है। मून के कारण वेव्स बनती है, सूर्य चंद्रमा के कारण। तो ये तो हर जगह है ना, हमारे पास तो बड़ी कोस्ट लाइन है। तो महासागरीय तरंगों या वेव्स का प्रयोग विद्युत उत्पादन के लिए किया जा सकता है। तो करते कैसे हैं, यहां पर कुछ गेट्स लगे होते हैं। जैसी हाई टाइड आई, पानी इधर गया, तो यहाँ गेट्स है, गेट्स खुले होते हैं और ये गेट बंद हो जाते हैं, तो ये पानी यहाँ सारा जमा हो जाता है। उसके बाद एक पाइप के थ्रू इन ये पानी को पानी वापस यहाँ पर आता है, लेकिन यहाँ पर हम लगा देते हैं टरबाइन। तो ये जो बहुत वेग से पानी वापस आता है, इससे टरबाइन घूमता है और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो सकती है। तो भारत में खंबात की खाड़ी हम देख चुके हैं, कच्छ की खाड़ी, अच्छा ये खाड़ियों में ज्यादा है, जो, जो इलाका इस तरीके से होगा ना, जहां पर यहाँ पर जमीन है, यहाँ जमीन है, थोड़ा सा इस तरीके से जहां पानी घुसता है, वो खाड़ी का इलाका बड़ा इसके लिए अच्छा होता है। खंबात की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी, पश्चिमी तट पर गुजरात में और पश्चिमी बंगाल के जो सुंदरवन क्षेत्र है उसमें गंगा के डेल्टा में ज्वारीय तरंगे, ट्वाइट टाइड जो आती है, लो टाइड हाई टाइड, उस उससे ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए, जो ज्वारीय ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए बहुत अच्छी आदर्श दशाएं दशाएं उपस्थित है। और मुझे पूरा यकीन है कि आगे के समय में हम देखेंगे कि ये एक बहुत बड़ी ऊर्जा का स्रोत बनने वाला है। भूतापीय ऊर्जा, अब आपको पता है कि अगर मैं एक अर्थ बनाऊं ना, तो ये यहां पर इतना गर्म है, हजारों हजारों डिग्री सेंटीग्रेड है, इतना गर्म है। अब इसको छोड़िए, आपने ज्वालामुखी के बारे में सुना होगा, यहां से जब लावा निकलता है तो कितना लाल होता है वो, आपने इसको उसको महसूस किया होगा आंखों से कि कितना गर्म होता है, इतना गर्म धुएं निकलता है। तो ये जो यहीं से जब इतनी गर्मी निकल जाती है तो ऐसे बहुत इलाके हैं, क्योंकि जमीन तो बराबर नहीं है ना, ऐसा नहीं कह सकते कि यहाँ तीस किलोमीटर है, यहाँ तीस किलोमीटर है, यहाँ बीस किलोमीटर है, ऐसा कहीं दस किलोमीटर भी हो सकता है, कहीं पांच किलोमीटर भी हो सकता है। तो यहां से तो लावा निकलता है, तो यहां पर बहुत जबरदस्त गर्मी है अंदर। कई इलाके ऐसे हैं जहां पर इतनी ज्यादा गर्मी है कि उस गर्मी का उपयोग हम कर सकते हैं, उस हीट का हम उपयोग कर सकते हैं, उस भाप का हम उपयोग कर सकते हैं, उसी को हम भूतापीय ऊर्जा कहते हैं। तो पृथ्वी का जो आंतरिक भाग है, उसका जो ताप है, उसका टेम्परेचर है, उसको हम उपयोग करके जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करेंगे उसको हम भूतापीय ऊर्जा कहते हैं। तो जहां भी भूतापीय प्रवणता अधिक होती है, यानी कि जहां पर उसकी एनर्जी अधिक होती है, वह जैसे उथली गहराई है, जहां पर गहराई का, जैसे मैंने भी आपको समझाया, कहीं पांच किलोमीटर पर भी मिल सकता है, तो उथली गहराइयों पर भी अधिक तापमान मिलता है आपको। कुल्लू मनाली अगर आप गए होंगे तो चावल को अंदर डालते हैं, मतलब धागे से पोटली में बांध के ऊपर निकालते हैं तो चावल पक चुका होता है। तो वो इतना तप्त होता है, इतना गर्म होता है कि सतह की ओर उठता है और भाप में परिवर्त हो, परिवर्तित हो जाता है। तो जब भाप आती है, आपको पता है भाप में तो बड़ी जबरदस्त एनर्जी होती है। आप अगर पानी गर्म कर रहे होंगे और अपने बर्तन पे आपने कुछ कैप रखा हो तो आप देखते हैं कि वो कैप उठ, उड़ने, उठ, उड़ने लगता है, उठने लगता है। तो भाप का उपयोग टरबाइन को चलाने और विद्युत उत्पन्न करने के लिए किया जा सकता है। तो हमारे पास हिंदुस्तान में इसको यूज करने के लिए, इसका दोहन करने के लिए दो प्रायोगिक परियोजनाएं हमने शुरू की है। एक हिमाचल प्रदेश में मणिकरण के निकट पार्वती घाटी घाटी, ये जगह भूतापीय ऊर्जा के लिए, और पूगा घाटी और लद्दाख में। ध्यान रखिएगा, भूतापीय ऊर्जा हिमाचल प्रदेश, जिसमें अभी कुल्लू मनाली का नाम लिया आपके सामने, तो यहां पर मणिकरण इसके निकट पार्वती घाटी है और पूगा घाटी और लद्दाख में। ऊर्जा संसाधनों का संरक्षण बहुत जरूरी है, क्योंकि हम अभी बात कर चुके हैं कि ऊर्जा बहुत जरूरी है और ऊर्जा हम जिस हिसाब से यूज कर रहे हैं, जिस हिसाब से हमारी जनसंख्या बढ़ रही है, जिस हिसाब से हम बेतरतीब ढंग से यूज कर रहे हैं, तो उसका कंजर्वेशन नहीं करेंगे तो किसी ना किसी समय ऐसा आएगा जब हमारे पास ये सब पेट्रोलियम वगैरह जितने भी हमारे परंपरागत सोर्स हैं वो खत्म हो जाएंगे, फिर हमको संरक्षण इसका करना जरूरी बन जाएगा और अगर आज नहीं करेंगे तो आगे दिक्कत होगी। तो इसमें आर्थिक विकास के लिए ऊर्जा एक आधारभूत आवश्यकता है, क्योंकि हम डेवलपिंग इकोनॉमी है, हमारे लिए ऊर्जा बहुत जरूरी है और इसके लिए हमको सही मार्ग अपनाना पड़ेगा। ऊर्जा के विकास का सतत पोषणीय मार्ग, यानी कि सस्टेनेबल एक तरीके से, एक, एक व्यवस्थित तरीके से प्रबंधन करके, मैनेज करके अगर हम विकास करें तो ऊर्जा संरक्षण की प्रोन्नति हो। प्रोन्नति मतलब होता है आगे बढ़ाना।
जैसे हम पदोन्नति कहते हैं ना, उसी तरीके से। ऊर्जा संरक्षण को हमें आगे बढ़ाना है, यानी कि इसको हमें निरंतर तरीके से फैलाना है, लोगों को दिमाग में डालना है, जैसे अभी मैं आपके दिमाग में डाल रहा हूं। नवीकरणीय ऊर्जा संसाधनों का बढ़ता प्रयोग, यानी जो रिन्यूएबल सोर्सेज हैं उनका हम उपयोग करें ताकि हम साफ क्लीन एनर्जी पा सकें। और जो चीज हमें हमेशा अवेलेबल है वो तो हमेशा रहेगी, हमारे लिए भी, हमारे बच्चों के लिए भी, हमारे उनके बच्चों के लिए भी। तो इस दिशा में जो कदम उठाए जा सकते हैं, छोटे-छोटे कदम हो सकते हैं इसमें। जैसे मान लीजिए अगर आप कार में जा रहे हैं, अकेले आदमी है, तो क्यों ना आप सार्वजनिक वाहन का उपयोग करें, क्यों ना आप चार लोगों को साथ में बिठाएं, पूलिंग करें, कार पूलिंग। प्रयोग अगर नहीं है बिजली आप बंद कर दीजिए, क्योंकि खासतौर पे जब पंखा और एसी वगैरह चलता है जिसमें मोटर होती है वो ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करती है, बल्ब से उतना ज्यादा नहीं होता है, ट्यूबलाइट से उतना ज्यादा नहीं होता है। अब तो सीएफएल और एलईडीज आ गए, लेकिन जहां मोटर चलती है, पंखा वंखा, वहां आपको बंद करना जरूरी है। इसके अलावा ऐसे विद्युत उपकरणों का उपयोग करिए जिससे बचत होती है, energy level five, energy level six, five star, ये सब का आपको यूज करना है। और गैर परंपरा की परंपरागत जो ऊर्जा साधन जिनमें जिनकी हमने बहुत अच्छे से बात की, उनका प्रयोग आपको शुरू करना चाहिए। इसके लिए आपको सोचना चाहिए, क्योंकि energy saved is energy produced. अगर आप ऊर्जा बचाएंगे तभी आप ऊर्जा पैदा कर पाएंगे। तो ये बात हुई इस चैप्टर की। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।